Hello guys, good morning. कैसे हैं आप सब? तो एक बार आपका फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल I will पर, जिसमें कि हम कर रहे थे current affairs, monthly current affairs की सीरीज़, जिसमें कि हम एक मंथ के टोटल जितने भी हमें लग रहे हैं मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन, उसके हंड्रेड क्वेश्चन करवा रहे हैं हर मंथ से। ठीक है, तो हम इसका पहला लेक्चर ले चुके हैं। अगर आपने हमारा इससे पहले के फिफ्टी क्वेश्चंस का लेक्चर नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके देखिए। और ये SEPTEMBER मंथ का सेकंड सेट हमारा आ चुका है। तो हम आज शुरू करेंगे अपना फिफ्टी फर्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, जो हम SEPTEMBER मंथ में करवा रहे हैं। और ये जो होंगे हमारे मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। इससे पहले अगर आपको हमारे इनिशिएटिव्स के बारे में नहीं पता है तो मैं आपको बता देती हूँ कि हमने इकोनॉमी की प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन और मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की सीरीज़ कंप्लीट कर दी है। तो अगर किसने नहीं देखा है तो आप वहाँ जाके देख सकते हैं। ज्योग्राफी की सीरीज़ हमारी चल रही है, वो एक बार आप हमारी प्लेलिस्ट देख लेना। और पॉलिटी की भी हमारी एक सीरीज़ चल रही है, तो प्लीज़ आप जाके देखिए, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। और ट्वेंटी ट्वेंटी वन और ट्वेंटी ट्वेंटी टू के लिए तो बहुत ही इम्पोर्टेंट हमारी सीरीज़ हमने चलाई हुई है, प्री बेस्ड। अभी प्री बेस्ड है, मीन के बा-, मीन्स के बाद हम प्री के बाद हम मीन्स के जो क्वेश्चंस हैं उनको कंप्लीट करवाएंगे, ठीक है। तो इसी के साथ हम शुरू करते हैं अपना सेकेंड लेक्चर का फर्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। उसमें आते हैं हम फर्स्ट पे, the non align movement campaign for which of the following practices. First है decolonisation, second universe universal nuclear disarmament, third apartheid, fourth socialism. तो हमें देखना है कि जो नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट था वो मूवमेंट था वो किस किस प्रैक्टिस को फॉलो करता था, ठीक है। फर्स्ट डीकोलोनाइजेशन, यस, उस टाइम पे जो नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट बना था वो डीकोलोनाइजेशन के लिए भी था। Second universal nuclear disarmament, yes, ये इसके लिए भी बना था। थर्ड अपार्थाइड, यस, ये इस मूवमेंट के लिए भी बना था जो कि साउथ अफ्रीका में चल रहा था। फोर्थ सोशलिज्म, नहीं, कोई भी कंट्री कोई भी मॉडल अपनाए, मतलब कैपिटलिज्म, सोशलिज्म, कम्युनिज्म, उसके लिए नहीं था, ठीक है। कोई भी कंट्री कैसा भी अ, अपना कंट्री का मॉडल अपना सकती थी, कोई किसी पे कंपल्शन नहीं था कि ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। लेकिन हाँ, जो भी, जो भी हमारी वेस्टर्न पावर्स ने हमें कोलोनाइज कर रखा था तो डीकोलोनाइजेशन के लिए था और यूनिवर्सल न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट के लिए था। और थर्ड अपार्थाइड मूवमेंट जो कि एक डिस्क्रिमिनेशन बेस्ड सिस्टम चल रहा था साउथ अफ्रीका में, उसको भी रिमूव किया गया, ठीक है। तो ये नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट इन सब प्रैक्टिसेस को फॉलो करता था। तो कौन, तो इसमें कौन सा आंसर आ जाता है? तो इसमें आंसर आ जाता है one two and three, one two and three. क्या आपको ये समझ में आ गया? अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेकेंड पे। Consider the following statements about global value chain. Global value chain, chain के बारे में हमें कुछ चीज़ें बतानी है, ठीक है। फर्स्ट है the global value chain refers to the international fragmentation of product production process. Second, participation in the global value chain can lead to increased job creation and economic growth. देखो, आप ग्लोबल वैल्यू चेन से क्या समझते हो? बिल्कुल, इसमें क्या होता है, इंटरनेशनल जो प्रोडक्शन है उसको फ्रेगमेंट्स में डिवाइड कर दिया जाता है, उसको शेयर कर दिया जाता है। मतलब जो भी हमारी प्रोडक्शन की प्रोसेस है उसको एक्टिविटीज़ में डिवाइड कर दिया जाता है और फिर वो जो एक्टिविटीज़ है वो अलग अलग कंट्रीज़ में होती हैं, ठीक है। मतलब क्या होता है इसमें, इसको हम क्या कह सकते हैं, सेपरेट इस ग्लोबल वैल्यू चेन को हम क्या बोल सकते हैं? Separate but interlinked, separate but interlinked, एक दूसरे से इंटरलिंक्ड होगी, ठीक है। आ, जैसे कि हम इसी में एग्जांपल ले, जैसे कि आईफोन का एग्जांपल देते हैं, ठीक है। तो अगर हम आईफोन का एग्जांपल इसमें ले लेते हैं तो आईफोन क्या है, यूएस का जो आईफोन का डिज़ाइन है यूएस में प्रिपेयर होता है, ठीक है। उसके बाद जो उसके क्रिटिकल इनपुट्स हैं जैसे कि प्रोसेसर वगैरह हैं वो ताइवान और साउथ कोरिया में प्रिपेयर होते हैं, और इसकी जो फाइनल असेंबली होती है वो होती है चाइना से, और वहीं से ही उसकी मार्केटिंग होती है आईफोन की, ठीक है। तो ये, ये जो आईफोन की जो ये टोटल प्रोसेस बताई मैंने, ये क्या है, ग्लोबल वैल्यू चेन का एक पार्ट है। इससे क्या होता है, अलग अलग कंट्रीज़ के लोगों को जॉब मिलती है, इससे अलग अलग कंट्री की इकोनॉमिक ग्रोथ भी हो रही है। तो क्या आपको समझ में आया कि क्या है? और जो है वर्ल्ड, जो वर्ल्ड बैंक ग्रुप है वो भी मेनली डेवलपिंग कंट्रीज़ को हेल्प कर रहा है ग्लोबल वैल्यू चेन को कैच करने में। कौन हेल्प कर रहा है इसमें? वर्ल्ड बैंक का जो ग्रुप है, वर्ल्ड बैंक ग्रुप, ठीक है। ये डेवलपिंग कंट्रीज़ को हेल्प कर रहा है कि वो ग्लोबल वैल्यू चेन में आए, उनकी इकोनॉमिक ग्रोथ हो, वहाँ पे भी जॉब्स क्रिएट हो, ठीक है। तो global value chain, yes, international fragmentation of production process है। Second, participation in the global value chain can lead to increase job creation and economic growth, yes, this is also the correct statement. अब तो इसका जो आंसर हो जाता है वो हो जाता है हमारा सी, जो इसका आंसर हो जाता है वो हो जाता है हमारा सी। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 53 पे। क्वेश्चन नंबर 53 क्या है हमारा? Which of the following are covered under the definition of farmer for the national policy of farmer. देखो एक है, एक है नेशनल पॉलिसी ऑफ फार्मर, उसके अकॉर्डिंग फार्मर की क्या क्या डेफिनेशन है, फार्मर की डेफिनेशन के अंदर क्या क्या आते हैं नेशनल पॉलिसी ऑफ फार्मर में, ठीक है। तो ये नेशनल पॉलिसी ऑफ फार्मर आई कब थी? 2007 में आई थी, ठीक है। कि कौन लगा, मतलब किसने रिकमेंड किया था, किसके कहने पे आई थी? बाय नेशनल कमीशन ऑफ, एक नेशनल कमीशन बैठा था फार्मर्स पे, किस पे बैठा था? National commission on farmers, national commission on farmers, जिसके चेयरमैन कौन थे? एम एस स्वामीनाथन। कौन थे? एम एस स्वामीनाथन थे, ठीक है। वो उन्होंने मेनली बात की थी फार्मर डिस्ट्रेस पे, फार्मर सुसाइड्स पे, और रिकमेंड किया था कि कैसे कैसी होलिस्टिक पॉलिसी होनी चाहिए गवर्नमेंट की फार्मर्स के लिए, ठीक है। तो एम एस स्वामीनाथन की ही पॉलिसी थी नेशनल पॉलिसी फॉर फार्मर्स, ठीक है। इसमें उन्होंने फार्मर्स को डिफाइन किया था कॉम्प्रिहेंसिवली, मतलब इसने इन्होंने क्या डिफाइन किया था कि कोई भी पर्सन जो एक्टिवली इन्वॉल्व होता है इकोनॉमिक और लाइवलीहुड एक्टिविटीज़ में, किसमें? इकोनॉमिक और लाइवलीहुड एक्टिविटीज़ में, ठीक है। जैसे कि क्रॉप्स उगाना, प्राइमरी एग्रीकल्चर मतलब कम्युनिटी उगाना, या फिर ऑल जो भी होते हैं जैसे कि पोल्ट्री लाइव स्टॉक रियरिंग करना, ठीक है। नॉन कॉर्पोरेट प्लांटर्स भी उसमें आ जाते थे, ट्राइबल्स जो कि शिफ्टिंग कल्टीवेशन में हैं, पेस्टोरलिस्ट हैं, एग्रीकल्चर लेबर, ऑल ये सारे जो इसने इंक्लूड किए थे इन्होंने एम एस स्वामीनाथन ने, ये सारे ही नेशनल पॉलिसी ऑफ फार्मर्स में इंक्लूड किए गए थे, ठीक है। क्या आपको बात समझ में आ गई कि नेशनल पॉलिसी ऑफ फार्मर्स कब बनी थी? 2007 में बनी थी। किसके रिकमेंडेशन पे बनी थी? एक नेशनल कमीशन बैठा था फार्मर्स पे जो कि चेयरमैन थे जिसके एम एस स्वामीनाथन, उन्होंने ये पॉलिसी प्रिपेयर की थी, ये अभी की नहीं है, ठीक है। तो ये अभी न्यूज़ में, क्योंकि एग्रीकल्चरल लॉज अभी पास हुए हैं तो उसके लिए ये अभी न्यूज़ में है, ठीक है। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, ये है नेशनल पॉलिसी ऑन फार्मर्स जिसमें बताया गया कि फार्मर की डेफिनेशन क्या है। लेकिन एक हमारी अलग स्कीम भी चल रही है, पीएम किसान। पीएम किसान आपने नाम सुना होगा, पीएम किसान, किसान सम्मान निधि, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि, एक जो स्कीम चल रही है जिसमें सिक्स थाउजेंड रुपीज़ पर फार्मर, मतलब फार्मर को दिए जा रहे हैं जिनकी टू हेक्टेयर से नीचे या फिर कितनी भी, अब तो शायद पूरी एक्सटेंड कर दी, हाँ अभी तो पूरी एक्सटेंड कर दी है, वो सभी फार्मर्स को मिलेगी सिक्स थाउजेंड पर ईयर, ठीक है। तो यही है, लेकिन उसमें कोई वेल डिफाइंड डेफिनेशन नहीं है फार्मर की, वेल डिफाइंड डेफिनेशन इसमें नहीं है, इसमें नहीं है। पीएम किसान में कोई वेल डिफाइंड वो नहीं है। नेशनल पॉलिसी ऑन फार्मर में ही उसने फार्मर की जो डेफिनेशन है वो दी है एम एस स्वामीनाथन जी ने। तो क्या आपको ये चीज़ समझ में आई? सारी चीज़ें समझ में आ गई। अब हम जाते हैं क्वेश्चन नंबर 54 पे। हमें बीटी कॉटन के बारे में कुछ चीज़ें बतानी है कि BT cotton is a insect resistant transgenic crop design to combat the bollworm. जो बीटी कॉटन है वो एक इंसेक्ट रेजिस्टेंट ट्रांसजेनिक क्रॉप है जो कि बुलवॉर्म को कॉम्बैट करने के लिए बनाई गई है, ठीक है, डिजाइन की गई है। तो और सेकंड स्टेटमेंट है BT cotton was introduced in India in 2002, और जो बीटी कॉटन है ये 2002 में इंट्रोड्यूस की गई थी। तो आपको पता होना चाहिए कि ये जो है ये दोनों ही स्टेटमेंट हमारी करेक्ट हैं। जो बीटी कॉटन थी वो 2002 में ही इंट्रोड्यूस की गई थी, और जो बीटी कॉटन है वो एक इंसेक्ट रेजिस्टेंट ट्रांसजेनिक क्रॉप है जो कि कॉम्बैट करती है बुलवॉर्म को, ठीक है। और ये ओनली जीएम क्रॉप है। बीटी कॉटन क्या है? Only GM crop, only GM crop जो कि इंडिया में अभी अलाउड है। इंडिया में अभी अलाउड केवल यही जीएम क्रॉप है कल्टीवेशन के लिए। किसने बनाई है? यूएसजी एंड मोनसेंटो ने। मोनसेंटो का नाम सुना होगा, सबसे बड़ी कंपनी मोनसेंटो, उसने ये बनाई है, ठीक है। इसमें आ, क्या मतलब बीटी कॉटन का कंसेप्ट क्या है? बीटी कॉटन में क्या है ना कि किसी फॉरेन बैक्टीरिया के प्लांट के कोई जीन्स डाल दिए जाते हैं कॉटन में, ठीक है, कॉटन के सीड्स में, ठीक है। तो कौन से जीन्स डाले जाते हैं याद रखना, इसमें टू जीन्स डाले गए हैं, cry one A B, cry one A B और क्राई टू बी सी, ठीक है, cry two B C, cry one A B and cry two B C. ये सोइल हमारी जो बैक्टीरिया है बीटी बेसिलस थुरिंजिएंसिस, उससे निकाल के ये जो दो जीन्स हैं ये कॉटन के सीड्स में डाले गए हैं, जिससे कि जो कॉटन है वो पिंक इंसेक्ट जो होता है बुलवोम, उससे वो हो जाता है, पिंक बुलवोम से छुटकारा मिल जाता है उसको, ठीक है। और ये कमर्शियल जो हुआ था 2002 में हुआ था। और अगर हम बात करें कि जो भी हमारे में जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स हैं इनको मॉनिटर कौन करता है इंडिया में? इनको मॉनिटर करता है GEAC, genetic engineering approval committee, ठीक है। ये वाली कमेटी जो है इनको मॉनिटर करती है, ठीक है, जीएम क्रॉप्स को। और इसने है ना टू क्रॉप्स और हैं जिनको अभी अप्रूवल दे रखा है। जीईएसी ने टू क्रॉप्स को अप्रूवल दे रखा है, कौन सी? Brinjal and mustard, BT brinjal and BT mustard, ठीक है, इन टू को भी दे रखा है। लेकिन अभी गवर्नमेंट जो है ना, हमारी गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट, उन्होंने अभी उसको अप्रूवल नहीं दिया। हमारे इन्वायरमेंटल मिनिस्टर ने अभी इसके ऊपर साइन नहीं किया, इसीलिए ये अभी क्रॉप कमर्शियल नहीं है इंडिया में। ओनली जो इंडिया में कमर्शियल है वो है बीटी कॉटन, ठीक है। तो आपको बीटी के बारे में समझ में आ गया। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 55 पे। Consider the following statements about the Brasilia Declaration on Road Safety. Brasilia Declaration of Road Safety के बारे में हमें कुछ चीज़ें बतानी है कि कौन सी स्टेटमेंट सही है, कौन सी स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। तो हम देख लेते हैं। It was adopted in global high level conference on road safety sponsored by W H O. ये जो थी ये global high level conference on road safety में अडॉप्ट की गई थी, जो कि स्पॉन्सर किया था डब्ल्यू एच ओ ने, ठीक है, देख लेते हैं। Second, the declaration favoured walking and cycling. क्या इसने वॉकिंग और साइकिलिंग को फेवर किया था? Third, it was adopted in 2002।
तो देखो एक चीज़, ये न्यूज़ में तो है लेकिन ये अभी 2020 में अडप्ट नहीं हुआ था, ये अडप्ट हुआ था 2015 में। कब अडप्ट हुआ था? ब्रासिलिया डिक्लेरेशन ऑन रोड सेफ्टी कब हुआ था? 2015 में ये स्टार्ट हुआ था, जब इस ग्लोबल हाई लेवल मीटिंग जो ये हो रही है ना, ये ग्लोबल हाई लेवल मीटिंग, ये इसकी सेकंड मीटिंग थी, उसमें ये अडप्ट हुआ था, ठीक है। और इंडिया ने भी इसको साइन कर रखा है। एक चीज़ याद रखना, क्या इसमें, इसमें एक थर्ड स्टेटमेंट भी आ सकती है कि इंडिया ने अभी इसको अडप्ट नहीं किया है, ठीक है। तो इंडिया साइंड इट, ठीक है, इंडिया ने भी इसको साइन कर दिया है, इंडिया साइन कर रखा है इसने, इंडिया ने भी इसमें साइन कर रखा है, ठीक है। और आपको पता होगा कि ये क्यों आ रहा है, क्योंकि अभी जो लास्ट वाला जो हमारा डिकेड था ना 2010 से लेकर 2020 का, आप बोलोगे क्वेश्चन ये क्यों आया, क्योंकि इसमें जो यूएन ने, इस डिकेड को यूएन ने decade of action for road safety, decade of action on for road safety, ये डिकेड उन्होंने बताया था और अब ये डिकेड खत्म हो गया है, इसीलिए ये ब्रासिलिया डिक्लेरेशन रोड सेफ्टी पे न्यूज़ में है, ठीक है। क्योंकि 2010 से लेकर 20 तक का जो डिकेड था वो यूएन ने क्या, क्या कर रखा था, decade of action for road safety declare कर रखा था, ठीक है। और इंडिया में भी, इंडिया में भी क्या है कि रोड सेफ्टी के लिए एक पैनल बना है 3 मेंबर का, जिसमें कि जिसको हम बोल सकते हैं K S Radhakrishna panel on road safety 2014 में इंडिया ने भी बनाया था। कौन सा? K S Radha, Radha Krishna, Radha Krishna panel, ये भी इंड-, इंडिया ने भी ये रोड सेफ्टी पे बनाया 2014 में। बस ये एक्स्ट्रा न्यूज़ है कि बाई चांस कहीं मतलब आ जाए कि के एस राधाकृष्णा पैनल किस चीज़ से रिलेटेड, तो रोड सेफ्टी से रिलेटेड है। इंडिया ने ब्रासिलिया डिक्लेरेशन को साइन कर रखा है। और हाँ, ये जो है, ये जो, अ, डिक्लेरेशन था ये को स्पॉन्सर था डब्ल्यू एच ओ के द्वारा और यहीं पे हुआ था ये। सेकंड है the declaration favoured walking and cycling, yes ये वॉकिंग और साइकिलिंग के लिए था। और क्या था, और ये हमारा आपने पता ही होगा कि एस डी जी गोल जो हमारा 3.6, उसमें क्या है कि हम 2020 तक हाफ करना चाहते थे हमारी ग्लोबल डेथ्स को, इंजरीज को जो रोड एक्सीडेंट से होती हैं, ठीक है। तो इस गोल को पूरा करने के लिए भी मतलब ये ब्रासिलिया डिक्लेरेशन आता है कि हम एस डी जी गोल अपने कंप्लीट कर लें, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाता है, थर्ड तो है नहीं, थर्ड नहीं है, फर्स्ट एंड सेकंड है, तो इसका आंसर जो हो जाता है वो हमारा सी हो जाता है। तो इसका आंसर जो हो जाता है वो हमारा सी हो जाता है, ठीक है। आंसर इसका हो गया सी, ठीक है। ये गलत है, ये दोनों सही है, ठीक है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 56 पे। Consider the following statements about NSO survey report on digital divide. NSO की एक रिपोर्ट है वो डिजिटल डिवाइड पे, ठीक है, उसके बारे में हमें बताना है, ठीक है। देख लेते हैं, Bihar has the country's lowest, uh, literacy rate, जो बिहार का है वो लोएस्ट लिटरेसी रेट है। Second, Himachal Pradesh and Kerala are the only state where more than half of all households have internet. देखो एनएसओ की जो रिपोर्ट थी, ठीक है, वो डिजिटल लिटरेसी के बारे में थी, ठीक है, डिजिटल लिटरेसी। तो आपको लग रहा होगा कि बिहार हर चीज़ में पीछे है तो इस चीज़ में भी पीछे ही होगा, उसकी कंट्री में सबसे कम लिटरेसी रेट होगा, तो नहीं, ऐसा नहीं था। बिहार लोएस्ट लिटरेसी रेट नहीं था बिहार का, कौन से का था? आंध्रा का, आंध्रा, ये डिजिटल लिटरेसी की बात चल रही है, ठीक है। आंध्र प्रदेश की लिटरेसी सबसे कम थी डिजिटल लिटरेसी, ठीक है। आंध्र प्रदेश इसमें सबसे पीछे था डिजिटल लिटरेसी नहीं, याद रखना एनएसओ की ये रिपोर्ट आई सरप्राइजिंगली, मतलब मेरे को भी ऐसा लगा। तो सेकंड है, Himachal Pradesh and Kerala are the only state where more than half of all households have internet.
हिमाचल और केरला जो है वो केवल स्टेट्स, ओनली स्टेट्स हैं जहाँ पे more than half of the households have internet, जहाँ पे आधे से ज़्यादा लोगों के पास इंटरनेट है। बिल्कुल ये बात बिल्कुल सही है कि हिमाचल एंड केरला ही है। जो दिल्ली है वहाँ पे भी फिफ्ट, वहाँ पे भी इंटरनेट जो है 55% लोगों, 55% से भी कुछ ज़्यादा ही है, उनके पास इंटरनेट फैसिलिटी है, ठीक है। लेकिन ये क्या है, यूटी है, और ये क्या है हिमाचल एंड, इसमें पूछा है कि स्टेट्स, ओनली स्टेट्स, तो ये स्टेट्स यस हिमाचल और केरला स्टेट्स हैं, ये दिल्ली यूटी है इसलिए दिल्ली में नहीं आया, ठीक है। और अगर हम इनइक्वालिटी की बात करें ना, देखो अगर मैं इसको, इसको रफ कर रही हूँ, ठीक है। अगर हम इनइक्वालिटी की बात करें, डिजिटल इनइक्वालिटी की बात करें कि सबसे ज़्यादा इनइक्वालिटी कहाँ पे, कुछ लोगों के पास तो बहुत ज़्यादा है, कुछ के पास बहुत कम है, तो असम में सबसे ज़्यादा इनइक्वालिटी है, ठीक है, और केरला में सबसे कम इनइक्वालिटी है डिजिटल में, केरला में सबसे कम मिनिमम, ठीक है, मिनिमम मैक्सिमम, ये है इनइक्वालिटी, ठीक है। ये था पेनिट्रेशन, ये क्या है पेनिट्रेशन, ठीक है। ये आ गया आपको समझ में क्वेश्चन नंबर 56। तो इसका आंसर क्या हो जाता है हमारा, फर्स्ट रॉन्ग सेकंड सही, तो इसका आंसर हो गया बी, हमें बताना था करेक्ट स्टेटमेंट, ठीक है। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 57 पे। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के बारे में हमें बताना है कि प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना, देखो सबसे पहले this scheme was launched by ministry of home affairs to help the street vendors. क्या जो ये स्कीम थी वो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने रिलीज की थी? नहीं, ये किसने की थी? Ministry of housing and urban affairs ने रिलीज की थी, ठीक है। कब की थी? अभी की थी, कोरोना के टाइम पे 2020 में लॉन्च की थी, ठीक है। 10,000 लोन मिलता सब्सिडाइज्ड इंटरेस्ट पे, ठीक है। सेकंड है this scheme is available for the beneficiaries. देखो अब हम एलिमिनेशन मेथड से करते हैं, दो हो गए हमारे पास, 50-50% चांस हो गए क्वेश्चन ठीक होने के, ठीक है। Second, the scheme is available for the beneficiaries belonging to all the states. जो ये बेनिफिट था ये सब स्टेट्स को मिलने वाला था। थर्ड स्टेटमेंट देख लेते हैं, the benefits can be availed by the street vendors in the urban, pre urban and rural areas. कहीं पे भी हों वो, अ, सब उसको ले सकते थे। देखो ये थर्ड स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है कि ज-, स्ट्रीट वेंडर्स कहीं के भी हों वो ले सकते थे, लेकिन ये स्कीम जो अवेलेबल थी ये केवल उन स्टेट के लिए थी जिन्होंने, अ, street vendor protection of livelihood and regulation of street vendors act 2014 के अंदर जो, अ, नोटिफाइड है, जिन्होंने अपने रूल्स बना रखे हैं, केवल ये उनके लिए थी। किसके अंदर थी ये सभी, मतलब इसने बोला था ना ऑल द स्टेट्स, ये ऑल द स्टेट्स के लिए अवेलेबल नहीं थी, केवल उन स्टेट्स के लिए अवेलेबल थी किन के लिए, जिन्होंने street vendors protection of livelihood and regulation of street vending act ये 2014 में आया था, इसको इसके तहत रूल बना रखे थे, केवल उन स्टेट्स में ये स्कीम लागू थी, ठीक है। और वहाँ पे जिन्होंने लागू कर रखा था वहाँ चाहे अर्बन एरिया हो, चाहे प्री अर्बन एरिया हो, चाहे रूरल एरिया हो, तीनों में ये वो थी, ठीक है। और ये जो स्कीम थी, एक और चीज़ याद रखना, ये कोलेटरल फ्री थी। क्या थी? कोलेटरल फ्री, ठीक है। आपको टेन थाउजेंड रुपी मिलने थे और ये मत सोचना कि इंटरेस्ट फ्री थी, इंटरेस्ट आपको देना था, सब्सिडाइज इंटरेस्ट पे ही आपको टेन थाउजेंड रुपीज़ लोन पे मिल रहे थे, जो बाद में आपसे इंस्टॉलमेंट में ले लिए जाते हैं, ठीक है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 58 पे। गोपाल कृष्ण कमेटी के बारे में हमें बताना, गोपाल कृष्ण कमेटी, ठीक है। अभी कौन सी पढ़ी थी 2 मिनट पहले, ब्रासिलिया डिक्लेरेशन में, कहाँ गया वो क्वेश्चन? ब्रासिलिया डिक्लेरेशन में हमने कौन सी कमेटी पढ़ी थी अभी?
बताओ, याद नहीं आया? मैं बता देती हूँ। रोड सेफ्टी के लिए देखो ये साइड वाला ही क्वेश्चन है, के एस राधा कृष्णा, राधा कृष्णा पैनल था ये। कौन था? राधा कृष्णा पैनल था। कौन था? के एस राधा कृष्णा पैनल था रोड सेफ्टी के लिए, ठीक है। ये है गोपाल कृष्ण कमेटी। ये कौन सी है? गोपाल कृष्ण। यहाँ पे राधा नहीं है, यहाँ पे गोपाल जी आ गए, ठीक है। फर्स्ट है the Gopal Krishna committee is a committee of experts on non personal data governance framework. बिल्कुल, ये जो कमेटी बैठी थी ये नॉन पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन पे थी, ठीक है। सेकंड है इट हैज़ रिकमेंडेड, इसने क्या रिकमेंड किया था कि among other things making privately held non personal data open. इसने बोला था कि जो भी प्राइवेट लोगों के पास जो भी डेटा है, नॉन पर्सनल डेटा है, उसको ओपन कर दिया जाए, ठीक है। ये इन्होंने बोला था, ये बिल्कुल सही है, ये स्टेटमेंट जो है बिल्कुल सही है, ये भी स्टेटमेंट सही है। तो इसका जो आंसर हो जाता है वो हो जाता है सी। तो एक चीज़ याद रखना, गोपाल कृष्णा जो कमेटी बैठी थी वो किसके लिए बैठी थी? नॉन पर्सनल डेटा के लिए, ठीक है। और ये के एस राधाकृष्णा पैनल किसके लिए बैठा था? ब्रेसिलिया डिक्लेरेशन के लिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 58 हमारा कंप्लीट हो जाता है। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 59 पे। ACE2 enzyme often heard in news is most closely related to which of the following? ACE2 जो एंजाइम है वो जो है क्या है ज़्यादातर न्यूज़ में क्यों है? First, natural defence against HIV, second better immunity by virus of more white blood क्या है of more white blood cells development, C control of blood pressure and D cure of type 2 diabetes. जो ये है टाइप 2 डायबिटीज़ को वो कर सकता है। तो किस चीज़ में आता है? आपने सुना होगा, ये तो आपने सुना ही होगा एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम, ठीक है। तो क्या होता है ये? ये होता है ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए। क्या होता है ये? हमारा ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए। आगे आपको समझ में ये, ठीक है। तो ए सी टू जो एंजाइम है वो किसके लिए है? ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए। और इसका जो अच्छा एक्सप्लेनेशन है वो हम साइंस टेक वाले लेक्चर में देंगे, जिसमें हम कोरोना के स्पेसिफिक जो लेक्चर कराएंगे उसमें हम इसको अच्छे से समझाएंगे, ठीक है। तो इसका जो आंसर हो गया वो हो गया कंट्रोल ऑफ ब्लड प्रेशर। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 60 पे। क्वेश्चन नंबर 60 क्या है? Which of the following statement is correct with regard to bradykinin. Bradykinin के बारे में हमें स्टेटमेंट बतानी है। ब्रेडिकाइनिन, ब्रेडिकाइनिन क्या होती है? देखो ब्रेडिकाइनिन होती है कि इसमें एक ऐसी सिचुएशन होती है जब हमारी जो ब्लड वेसल्स हैं वो एक्सपेंड कर जाते हैं। जो हमारी ब्लड वेसल्स हैं वो क्या कर जाती हैं? एक्सपेंड कर जाती हैं, स्वेल कर जाती हैं, ठीक है। वहाँ से मतलब देखो अगर ब्लड वेसल्स हमारी एक्सपेंड करती हैं तो क्या होगा, वहाँ से जो ब्लड है वो लीक करने लग जाता है, और ब्लड अगर लीक करने लग जाता है तो हमारे जो सराउंडिंग टिश्यूज़ हैं वो क्या हो जाते हैं, स्वेल कर जाते हैं। जो हमारे जो सराउंडिंग टिश्यूज़ हैं वो क्या कर जाते हैं, हमारे स्वेल कर जाते हैं, ठीक है। तो जो ब्रेडिकाइनिन है वो क्या करता है, bradykinin causes the blood vessels to expand, blood vessels को एक्सपेंड कर देता है और क्या हो जाता है, स्वेलिंग हो जाती है हमारे सराउंडिंग टिश्यू में, ठीक है। हमारे सराउंडिंग टिश्यूज में स्वेलिंग हो जाती है, उसको बोलते हैं ब्रेडिकाइनिन, ब्रेडिकाइनिन, ठीक है। ब्रेडिकाइनिन, ब्रेडी मतलब होता है कम करना, ठीक है। काइनिन मतलब होते हैं मतलब स्पीड मान लो, ठीक है। तो ब्लड वेस अगर ब्लड वेसल एक्सपेंड होंगी तो उनकी जो ब्लड प्रेशर हो जाएगा वो भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। ब्लड प्रेशर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ये भी चीज़ याद रखना, ठीक है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 61 पे।
अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 61 पे। इसमें क्या बताया कि which of the following can be said to be the advantages of scramjet engine. हमें स्क्रैमजेट इंजन के एडवांटेजेस बताने हैं। फर्स्ट है it has less weight as it does not carry the oxygen tank. ये जो है ये इसका लेस वेट होता है क्योंकि यह इसमें ऑक्सीजन टैंक नहीं होता। बिल्कुल सही बात है, स्क्रैमजेट इंजन जो होता है उसमें ऑक्सीजन टैंक नहीं होता, वो जो है इन्वायरमेंट से ही अपना ऑक्सीजन खींचता है या लेता है, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट होगी बिल्कुल सही। Second, it has it is easy to manufacture as there are no rotating parts. ये जो है बनाना भी आसान है, क्यों क्यों क्योंकि इसमें कोई रोटेटिंग पार्ट नहीं होता है, क्योंकि कोई टैंक नहीं है, इंजन नहीं है, कुछ तो रोटेटिंग पार्ट इसमें नहीं है, बिल्कुल सही। Third, steam is released as the exhaust gas which is eco friendly in nature. यहाँ से जो स्टीम निकलती है वो एग्जॉस्ट गैस के रूप में निकलती है, ठीक है, और वो क्या होती है, इको फ्रेंडली होती है। ये जो स्टेटमेंट है हमारी ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है, ये भी स्टेटमेंट हमारी बिल्कुल सही है। तो स्क्रैमजेट इंजन के बारे में जो हमारी ये दे रखी है ये बिल्कुल सही है, ठीक है। और तीनों स्टेटमेंट आपको पता चल गई। एक तो एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन का यूज़ करता है ये, ठीक है, ठीक है, ऑक्सीजन का यूज़ करता है ऑक्सीडाइजर की तरह, ठीक है, और इसका वेट भी कम होता है। और इसकी एक चीज़ याद रखना, ये एफिशिएंट ज़्यादा होता है, मोर एफिशिएंट होता है कब, जब इसकी स्पीड सुपरसोनिक होती है। कब होती है, सुपरसोनिक में, सुपरसोनिक याद रखना इसको, सुपरसोनिक स्पीड में इसकी एफिशिएंसी सबसे ज़्यादा होती है। सुपरसोनिक स्पीड कितनी होती है, मैक 3 से मैक 6 तक, मैक 3 से लेके मैक, मैक 6 तक इसकी जो है सुपरसोनिक स्पीड होती है, उसमें ये मोस्ट एफिशिएंट होता है, ठीक है। तो और इसका दूसरा नाम इसीलिए इसको सुपरसोनिक रैमजेट भी बोलते हैं। अगर रैमजेट को ही हम, एक होता है रैम, एक होता है, एक होता है इसी का पेरेंट मान लो रैमजेट, ठीक है, रैमजेट को अगर हम सुपरसोनिक बना दें तो वो स्क्रैम, स्क्रैमजेट हो जाएगा, ठीक है। तो अगर एक मैक, वन मैक क्या होता है, one Mach is equals to speed of sound के इक्वल होता है, स्पीड ऑफ साउंड के इक्वल होता है वन मैक, ठीक है। और अगर हम अगर सीधा काउंट में जाए तो one one nine five kilometre per hour में ये इतने किलोमीटर चला जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आएगी। और स्क्रैमजेट इंजन को सबसे पहले किसने ट्राई किया था, टेस्ट किया था, किसने किया था, यूएसए ने, याद रखना। स्क्रैमजेट इंजन को सबसे पहले किसने टेस्ट किया था, यूएसए ने किया था, 2002 में ही कर दिया था। बाई चांस स्टेटमेंट आ जाए कि स्क्रैमजेट इंजन को सबसे पहले टेस्ट करने वाला इंडिया ही है, नहीं इंडिया नहीं है। इंडिया कौन सी कंट्री है, फोर्थ कंट्री है, याद रखना। इंडिया ने फोर्थ, इंडिया फोर्थ कंट्री है जिसने स्क्रैमजेट जो टेक्नोलॉजी है उसको अभी डिमॉन्स्ट्रेट किया है, ठीक है, याद रखना। इंडिया फोर्थ कंट्री है, यूएसए फर्स्ट कंट्री है, ठीक है। अभी हमने एडवांस टेक्नोलॉजी व्हीकल रॉकेट है उसमें इसका यूज़ किया, श्रीहरिकोटा से जो निकाला है, इसलिए ये न्यूज़ में आया हुआ स्क्रैमजेट इंजन को इंडिया ने टेस्ट किया है। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 62 पे। क्वेश्चन नंबर 62 क्या है, हाइपरसोनिक मिसाइल के बारे में हमें कुछ चीज़ें बतानी है। Hypersonic missile, it has higher maneuvering capability and difficult to trace compared to other ballistic and cruise missiles. Second, Agni 5 is the first hypersonic ballistic missile of India. तो और क्या है आगे स्टेटमेंट दे रखी है क्या, नहीं, आगे कोई स्टेटमेंट नहीं है, ठीक है। तो हम देख लेते हैं कि हाइपरसोनिक जो टेक्नोलॉजी है वो होती क्या है, हाइपरसोनिक मिसाइल है क्या। देखो हाइपरसोनिक जो मिसाइल है सॉरी, तो जो हाइपरसोनिक मिसाइल है ना, हाइपरसोनिक मिसाइल को टेस्ट, मतलब हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी जो भी है इसको टेस्ट करने वाला इंडिया फोर्थ कंट्री है। इसमें भी इंडिया कौन, कहाँ पे नंबर, कौन से नंबर पे है, फोर्थ नंबर पे है। इंडिया फोर्थ नंबर पे है जिसने टेस्ट किया। यूएसए, चाइना, रशिया ने इसको पहले ही हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी को वो कर लिया है, क्या आ, टेस्ट कर लिया है, ठीक है। तो और इसकी अगर हम हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी की अगर हम बात करें, स्पीड की बात करें, तो अगर ये हाइपरसोनिक स्पीड से चलना मतलब 6115 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ये चलता है। और ये क्रूज मिसाइल और बैलिस्टिक मिसाइल दोनों की स्पीड से ज़्यादा है, ठीक है। क्रूज मिसाइल और बैलिस्टिक मिसाइल दोनों की स्पीड से ये ज़्यादा है। ट्रेस करना इसको बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, ठीक है, ट्रेस करना डिफिकल्ट है, लेकिन ये हाईली मैनोवरेबल है। जैसे क्रूज मिसाइल है लास्ट तक उसको मैनोवर कर सकते हैं, येस, इसको भी लास्ट तक मैनोवर कर सकते हैं, ठीक है। ये भी क्या है, हाईली मैनोवरेबल है, कैपेबिलिटी है इसकी, बिल्कुल है। डिफिकल्ट टू ट्रेस क्योंकि स्पीड बहुत ज़्यादा है compare to other ballistic and cruise missile, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ठीक है। प्रेडिक्टेबल पाथ को ये फॉलो नहीं करता। तो ये होगी हमारी हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी के बारे में बात। ये फर्स्ट स्टेटमेंट जो होता है बिल्कुल सही है, ठीक है। अब आते हैं सेकंड स्टेटमेंट पे। Agni five is the first hypersonic ballistic missile of India. क्या अग्नि फाइव पहली हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल है इंडिया की? क्या हाइपरसोनिक, देखो याद रखना ये मतलब जो हमारी है ये इंटरकॉन्टिनेंटल मिसाइल है अग्नि फाइव, ठीक है। पाँच हज़ार किलोमीटर की इसकी रेंज है, पंद्रह सौ किलो का इसमें वॉरहेड लगता है, ठीक है। न्यूक्लियर कैपेबल, हाइपरसोनिक नहीं है, न्यूक्लियर कैपेबल बैलिस्टिक मिसाइल है, ठीक है। न्यूक्लियर कैपेबल बैलिस्टिक मिसाइल है, किसने लॉन्च की है? डीआरडीओ ने इसको लॉन्च किया है। कौन सी मिसाइल है? सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, ठीक है। Fire and forget, fire and forget, एक बार छोड़ दी तो बस फिर कुछ नहीं हो सकता, फिर तो उसका काम तमाम करके ही आएगी वापस, ठीक है। तो और, और क्या है, देखो मैं एक notes बना देती हूँ बहुत ही अच्छे, आप उसका स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। सबसे पहली बात कि जो इंडिया में एक प्रोग्राम चल रहा है, integrated, integrated guided missile development programme, development programme, ये वाला प्रोग्राम चल रहा है इंडिया में, ठीक है। कब चला था? 1983 में, 1983 में ये प्रोग्राम चला था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, ठीक है। क्यों चला था? Self sufficiency in missile technology के लिए। मिसाइल टेक्नोलॉजी में क्या लानी थी हमें? सेल्फ सफिशिएंसी। क्या लानी थी? सेल्फ सफिशिएंसी हमें लानी थी, उसके लिए हमारा प्रोग्राम चला था, ठीक है। उसके बाद इसमें फाइव मिसाइल्स को डेवलप किया गया, पांच मिसाइल्स को इसमें डेवलप किया गया, फाइव मिसाइल्स को। कौन कौन सी मिसाइल्स हैं वो? वो मिसाइल्स हैं पटना के नाम से याद रखना, P A T N A, ठीक है, पटना के नाम से उसको याद रखना। सबसे पहले आता है पृथ्वी। पृथ्वी क्या है? सरफेस टू सरफेस मिसाइल है। सबसे पहले सरफेस टू सरफेस मिसाइल है। कौन सी मिसाइल है? बैलिस्टिक मिसाइल है, ठीक है। और कौन सी मिसाइल है? शॉर्ट रेंज मिसाइल है। कौन सी है? शॉर्ट रेंज मिसाइल है हमारी। ये आपको समझ में आ गया पृथ्वी क्या है। उसके बाद आता है अग्नि। अग्नि, अग्नि क्या है? ये एक बैलिस्टिक मिसाइल है। और क्या है ये? इसकी रेंजेस डिफरेंट है, वन टू थ्री फोर फाइव, अभी फाइव है ना, इनकी रेंजेस डिफरेंट है, डिफरेंट डिफरेंट रेंजेस की है। ये भी, ये भी एक बैलिस्टिक मिसाइल है। उसके बाद आती है हमारी त्रिशूल, इसका नाम है त्रिशूल। यह है पृथ्वी, यह है अग्नि, यह है त्रिशूल, ठीक है। इसके बाद आता है त्रिशूल। त्रिशूल है सरफेस टू एयर। कौन सी मिसाइल है? सरफेस टू एयर। और ये कौन सी है? शॉर्ट रेंज है। कौन सी है हमारी? ये है क्या है? शॉर्ट रेंज है, उसके बाद आती है हमारी नाग। नाग जो है वो है एंटी टैंक। कौन सी मिसाइल है ये? एंटी टैंक मिसाइल है, ठीक है, थर्ड जनरेशन, ठीक है, थर्ड जनरेशन इसकी। फिर उसके बाद आ जाती है आकाश मिसाइल। कौन सी है ये? आकाश मिसाइल। आकाश मिसाइल कौन सी है? सरफेस टू एयर, मतलब आकाश में जाएगी, ठीक है। ये कौन सी रेंज है इसकी? मीडियम रेंज है। इसकी रेंज कौन सी है? मीडियम रेंज है। याद रखना इंडिया में ये प्रोग्राम चल रहा है, integrated guided missile development programme, 1983 में चला था। मिसाइल टेक्नोलॉजी में सेल्फ सफिशिएंसी लाने के लिए चला था। पांच मिसाइल इसके अंडर डेवलप की जा रही है। First Prithvi, second Agni, third Trishul, Nag, Akash, ठीक है। पृथ्वी सरफेस टू सरफेस है, ये अग्नि जो है बैलिस्टिक मिसाइल है, इसकी रेंजेस डिफरेंट है, हाइपरसोनिक नहीं है लेकिन, ठीक है। आ, ये है थर्ड है त्रिशूल, सरफेस टू एयर है, शॉर्ट रेंज है। फोर्थ है नाग, एंटी टैंक है, थर्ड जनरेशन है। फोर्थ है आकाश, सरफेस टू एयर है, और इसकी जो रेंज है वो क्या है? मीडियम रेंज है। क्या आपको समझ में आ गया? सारी चीज़ें समझ में आ गई? तो ये जो हमारे नोट है इसको रख लेना, ठीक है। तो जो अग्नि फाइव है ये फर्स्ट हाइपरसोनिक, देखो ये ये स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग हो गई और ये फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी सही है, तो इसका जो आंसर हो जाता है वो जाता है ए, इसका जो आंसर हो जाता है वो जाता है ए, ठीक है। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री पे। क्या है? क्रिस्पर कैस नाइन टेक्नोलॉजी किसमें यूज होती है? क्रिस्पर कैस नाइन टेक्नोलॉजी किस किस में यूज हो सकती है, ठीक है। फर्स्ट है जीन एडिटिंग, सेकंड है वायरल इन्फेक्शन डिटेक्शन, थर्ड है टारगेटेड ड्रग डिलीवरी, ठीक है। ये इनमें से किस में यूज हो सकती है? तो जो क्रिस्पर, क्रिस्पर की अगर हम फुल फॉर्म की बात करें, बाई चांस पेपर में आ जाती है, कई बार फुल फॉर्म में आ जाती है, वही नहीं पता होती है। सबसे पहले clustered regularly, clustered regularly intercepted short palindromic repeats, ठीक है, ये है इसकी फुल फॉर्म, ठीक है। केस नाइन क्या है? एक प्रोटीन है जो कि एक सीजर की तरह काम करता है। मेनली किसमें यूज होती है क्रिस्पर टेक्नोलॉजी? क्रिस्पर मेनली किसमें होती है? जीन एडिटिंग में यूज होती है। मेनली जीन एडिटिंग में ये यूज होती है। अभी देखो, अभी न्यूज़पेपर आप पढ़ोगे उतना ही आपको पता चलेगा। अभी टाटा जो कंपनी है, टाटा जो ग्रुप है, उसने क्रिस्पर टेस्ट, कोविड को क्रिस्पर टेक्नोलॉजी से टेस्ट किया है, क्रिस्पर टेक्नोलॉजी से कोविड को टेस्ट किया है, ठीक है। और बस यही है, ये जो है ये इसका मतलब अगर टेस्ट कर लिया तो इसका मतलब क्रिस्पर का यूज़ करके हम वायरस को डिटेक्ट भी कर सकते हैं। जीन एडिटिंग तो था ही पहले, अभी हम वायरस को भी उससे डिटेक्ट कर पा रहे हैं, लेकिन अभी टारगेटेड ड्रग ड्रग डिलीवरी का अभी कोई केस ही नहीं आया, ठीक है। तो अभी टारगेटेड ड्रग डिलीवरी ये नहीं कर सकती। तो थर्ड स्टेटमेंट जो है वो हमारी रॉन्ग हो जाती है। फर्स्ट एंड सेकंड स्टेटमेंट हमारी सही है कि जो क्रिस्पर कैस नाइन टेक्नोलॉजी है वो हमारी जीन एडिटिंग कर सकती है और वायरल इन्फेक्शन को डिटेक्ट भी कर सकती है। क्या आपको चीज़ समझ में आई? इसका आंसर हो जाएगा बी। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर पे, ठीक है। With reference to the blockchain technology consider the following statement. हमें ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बारे में कुछ चीजें बतानी है, देखो देख लेते हैं। It is a public ledger that everyone can inspect but which no single user controls. ये सब आपको आपको पता होगा कि कोई एक सिंगल यूजर उसको कंट्रोल नहीं कर सकता, सब उसको कंट्रोल कर सकते हैं, पब्लिक लेजर है वो, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट हमारी आ जाती है कि the structure and design of the blockchain is such that all the data in it is about crypto currencies only.
क्या जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है उसमें जो डेटा है वो क्या केवल और केवल क्रिप्टो करेंसीज के लिए है? बिल्कुल नहीं। अभी हम इसको इलेक्शन में भी यूज़ करने वाले हैं। अभी न्यूज़ आ रही थी न्यूज़पेपर में कि हम इलेक्शन में भी, अ, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज़ करने वाले हैं ताकि कोई भी उसको डिटेक्ट ना कर पाए, ठीक है, अ, सीक्रेसी के लिए, ठीक है। तो क्या ये स्टेटमेंट, तो ये, ये जो सेकंड स्टेटमेंट है ये हमारी रॉन्ग हो जाती है, फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी सही है, तो इसका आंसर क्या आ गया? ए। इसका आंसर हमारा क्या आ जाता है? ए आ जाता है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 65 पे। Which of the following pairs are correctly match? कौन से पेयर जो हैं वो करेक्टली मैच हैं? देखो पढ़ लेते हैं। अकात्सुकी ऑर्बिटर, सेकंड है वीनस एक्सप्रेस, थर्ड है शुक्रयान। देखो शुक्रयान, शुक्रयान तो आपको सबको पता होगा कि इसरो, इसरो ही लॉन्च करने वाले हैं, ठीक है। शुक्रयान इंडिया का ही है, बिल्कुल सही बात है, इसरो का ही है जो हमारा ये, अ, शुक्रयान है, ठीक है। सेकंड है वीनस एक्सप्रेस। आप सबको पता होना चाहिए कि जो वीनस एक्सप्रेस है वो किसका है? वीनस एक्सप्रेस नासा का नहीं है, ये है ईएसए का, यूरोपियन स्पेस एजेंसी का है। ये किसका है? यूरोपियन स्पेस एजेंसी का वीनस एक्सप्रेस, ठीक है, नासा का नहीं है। अगर नासा का ये नहीं है और थर्ड है तो देख लेते हैं फर्स्ट जो है कि अकात्सुकी ऑर्बिटर, ये किसका है? जापान का। ये भी किसका है? जापान का ही। अकात्सुकी जो है ये भी जापान का ही है। और ये सारे कहाँ जा रहे हैं? ये जितने भी हैं ये सारे वीनस को ही जा रहे हैं, ये सारे वीनस पे ही जा रहे हैं, ठीक है। अकात्सुकी जापान का है, Venus Express European Space Agency का है, शुक्रयान इसरो का है, ठीक है। अगर मैं औरों की बात करूं, शुक्रयान तो पता है आपको जा रहा है कब, 2024 में, ठीक है। और वीनस एक्सप्रेस तो गया ही हुआ है, ठीक है, 2005 से 2014 तक गया था यूरोपियन स्पेस एजेंसी का। फ्यूचर में देखो ये 2014 तक इसका, अ, जो टाइम पीरियड है वो कंप्लीट हो चुका है वीनस एक्सप्रेस का। इसके बाद जो यूरोपियन स्पेस एजेंसी है वो वीनस पे कौन सा भेज रही है? इनविजन मिशन, इनविजन मिशन, ठीक है, ये है जो कि वीनस पे जाएगा, किसका? यूरोपियन स्पेस एजेंसी का, ठीक है। आपको ये चीज़ समझ में आ गई। देखो नासा 2 भेज रही है, नासा मतलब यूएसए, यूएसए दो, अ, इनके हैं क्या, डाविंसी, डाविंसी प्लस और, और कौन सा है, एक है वेरिटस, एक है वेरिटस। ये कब लॉन्च होंगे? ट्वेंटी ट्वेंटी एट या थर्टी के आसपास, ट्वेंटी ट्वेंटी एट और थर्टी के आसपास ये लॉन्च होंगे। अब ये लॉन्च नहीं होने वाले। तो ये डाविंसी ये भी कहाँ पे है? वीनस का है, ये भी वीनस का है। और अगर एक और कंट्री आप चाहो, बोलोगे कि सबसे फे-, फेमस कंट्री तो रहेगी रशिया, रशिया ने भी वीनस पे लॉन्च किए गए हैं, उसका नाम है Venera series, Venera series launch की थी। और एक थी Vegas, Vegas first and second. ये चीज़ याद रखना, ठीक है। फैक्ट हैं, आ जाते हैं और बस रटे होने चाहिए। रशिया के ये टू हैं, नासा के डाविंसी वेरिटस हैं, इनविजन मिशन किसका है? यू, यू, इसका यूरोपियन स्पेस एजेंसी का है, शुक्रयान इसरो का है, वीनस एक्सप्रेस भी यूरोपियन स्पेस एजेंसी का था, अकात्सुकी ये है जापान का। सारे के सारे वीनस को ही जा रहे हैं, ठीक है। आगे बात समझ में, अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे, जल्दी जल्दी कर लेते हैं, ठीक है। Which of the following statements are correct with regard to Venus? Venus, अभी देखो वीनस के बारे में पढ़ा, अब कुछ वीनस के बारे में जान लेते हैं कि वीनस के बारे में कौन सी स्टेटमेंट सही है। It, it has heavy atmosphere of carbon dioxide. क्या उसमें हैवी एटमॉस्फेयर है कार्बन डाइऑक्साइड? बिल्कुल सही, वहाँ पे, अ, जो कार्बन डाइऑक्साइड का एटमॉस्फेयर है वो हैवी है। Second, it is the hottest planet in our solar system. क्या ये हॉटेस्ट प्लेनेट है हमारे सोलर सिस्टम में? बिल्कुल, बेशक ये सेकंड प्लेनेट है लेकिन ये हॉटेस्ट है सबसे। Third, traces of phosphine a biomarker have been discovered in its atmosphere. बिल्कुल, यहाँ पे जो है फोस्फिन के जो, अ, वो हैं, ट्रेसेस हैं वो मिले हैं। फोस्फिन के क्या यहाँ पे, अ, जो है ओजोन, ओजोन के भी यहाँ पे मतलब ट्रेसेस मिले हैं, ओजोन के भी यहाँ पे ट्रेसेस मिले, वो भी एक बायोमार्कर है, ठीक है। किसने, किसने, किसने ये जो, अ, ट्रेस किए हैं, जो अभी हमने पढ़ा था यूरोपियन स्पेस एजेंसी का वीनस एक्सप्रेस, वीनस एक्सप्रेस ने ये नोटिस किए हैं बायोमार्कर जो है यहाँ पे इसका, ठीक है। फोस्फीन है कि वहाँ पे एटमॉस्फेयर में सी ओ टू है, और याद रखना वहाँ पे जो क्लाउड्स हैं वो बहुत ज़्यादा एसिडिक हैं, क्योंकि वो किसके बने हुए होते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड के हैं। किसके हैं वो, सल्फ्यूरिक एसिड के हैं। तो ये तीनों ही स्टेटमेंट हमारी सही हो जाती है, तो जो इसका आंसर हो जाता है वो हो जाता है हमारा डी, ठीक है। क्या आपको आ गया समझ में? अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 67 पे, नासा के प्रोग्राम के बारे में बताना जो कि है आर्टेमिस मिशन, आर्टेमिस मिशन, ठीक है। आर्टेमिस मिशन कहाँ पे जाएगा? आर्टेमिस मिशन जाएगा कहाँ पे? मून पे। कहाँ पे जाएगा? मून पे जाएगा, ठीक है। It will send first women to the lunar surface by the year 2024। क्या ये जो आर्टेमिस मिशन है ये क्या वुमेन को लेके जाएगा? फर्स्ट वुमेन को, ये बात बिल्कुल सही है, ये फर्स्ट वुमेन को लेके जाएगा और जो भी नेक्स्ट मैन होगा उसको लेके जाएगा 2024 तक। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड है it will land astronauts on the moon south pole. जो ये है ये मून, ये मून के साउथ पोल पे लैंड करेगा, ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है कि जो आर्टेमिस मिशन है वो मून के साउथ पोल पे लैंड करेगा। इससे पहले नासा का कौन सा मिशन गया था? अपोलो मिशन, आप सबको याद होगा, अपोलो मिशन गया था सबसे पहले, ठीक है। अब कब गया था ये अपोलो मिशन? 1972 में, ठीक है। अब ये जाएगा 2024 में, ठीक है। और इसके भी है ना आर्टेमिस मिशन के 3 पार्ट्स हैं, आर्टेमिस 1, आर्टेमिस 2 और आर्टेमिस 3, ठीक है। ये जाएगा 2021 में, ये जाएगा 2022 में और ये 23 में, सॉरी, और ये जाएगा 2024 में, ठीक है। 2021 में जो जाएगा ये होगी अनक्रूड फ्लाइट, इसमें कोई क्रू नहीं जाएगा, ठीक है, ये होगी अनक्रूड फ्लाइट। जो 2023 में जाएगा ये फर्स्ट क्रूड होगी, फर्स्ट क्रूड टेस्ट फ्लाइट होगी ये ओनली, ठीक है, केवल जाके भगाएंगे वापस, ठीक है। और 2024 में जो होगी वो लैंड करेगी एस्ट्रोनॉट्स को on moon's south pole, on moon south pole. क्या आगे समझ में? तीनों मिशन समझ में आ गए। अगर हम आर्टेमिस की फुल फॉर्म बताएं कि आर्टेमिस की ही फुल फॉर्म क्या होती है, आर्टेमिस उसका नाम क्यों रखा गया, तो आर्टेमिस है acceleration, acceleration reconnection, acceleration reconnection, turbulence, turbulence, electrodynamics of moon's interaction, of moon's interaction with sun, of moon's interaction with sun. ये हमारे तीनों होते हैं, acceleration, reconnection, turbulence, electrodynamics of moon's interaction with sun. ये हो गया Artemis, A R T E M I S. आ गया समझ में? ये है इसकी फुल फॉर्म। लूनर सरफेस पे ये जाएगा, कितने कंपोनेंट्स में डिवाइडेड है, कब जाएगा, कितनी वुमेन, कौन सी वुमेन को लेके जाएगा, कौन से मैन को लेके जाएगा, सब कुछ आ गया समझ में। आ जाते हैं क्वेश्चन क्या है, दोनों स्टेटमेंट सही है तो आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। अब आ जाता है क्वेश्चन नंबर 68 पे, गिफ्ट सिटी के बारे में हमें कुछ बताना है। It is developed as a vertical city. जो ये, ये है हमारी एज ए वर्टिकल सिटी हमारी डेवलप हुई है।
सेकंड है it is located on the banks of river Narmada. ये नर्मदा के बैंक पे सिचुएटेड है। कैसा है देखो, नर्मदा के बैंक पे ये रिवर सिचुएटेड नहीं है, ये है साबरमती, सॉरी आर लिख रही हूँ पहले ही, ये है कहाँ पे, साबरमती रिवर के कोस्ट पे। कहाँ पे, साबरमती रिवर के कोस्ट पे है ये, ठीक है। तो ये सेकंड स्टेटमेंट तो हमारी हो जाती है रॉन्ग। अगर हमारी सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है, हमारा एक ही ऑप्शन कट होता है। तो देख लेते हैं, इट इज ए वर्टिकल, देखो ये वर्टिकल सिटी की तरह डेवलप की गई है। Second, it consist of multi service special economic zone and an exclusive domestic zone. ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है कि यहाँ पे जो है multi service special economic zone भी बनाया गया और एक्सक्लूसिव डोमेस्टिक एरिया भी बनाया गया। फोर्थ है, it is being developed as country's first international financial service centre. Yes, ये कंट्री का पहला I F S C B है, ठीक है। ये जो है फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए। तो जो इसका आंसर हो जाता है वो हो जाता है हमारा डी। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 69 पे। 69 हमारा क्या बोलता है, ये जो एनिमल है ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ओमनीवोरस है और कहाँ पे पाया जाता है, most mount, most remote mountain region of Nepal, India, Pakistan, Tibet, ठीक है, यहाँ पे पाया जाता है। और क्या है, हाई एल्टीट्यूड को ज़्यादा प्रीफर करता है, ओपन वैलीज को। रिसेंट टाइम इसकी पॉपुलेशन कम हो रही है, क्यों, हैबिटेट लॉस के कारण, एनिमल कंफ्लिक्ट के कारण, पोचिंग के कारण। तो इसमें हमें बताना है कि कौन सी इसमें हमारी स्टेटमेंट सही है। तो याद रखना इसमें से जो है हमारा जो क्रिटिकल इंडेंजर्ड है वो एक ही है, वो है Himalayan brown bear. Himalayan brown bear ही अगर हमें स्पीसीज की अगर वो बताए ना कैटेगरी की कौन से कैटेगरी के एनिमल कौन से हैं, तो वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्रिटिकल इंडेंजर्ड अभी न्यूज़ में था ये हिमालयन ब्राउन बियर, ठीक है। क्या आपको ये समझ में आ गया ओमनीवर्स? और इसका जो अगर हम साइंटिफिक नेम की बात करें तो क्या पता साइंटिफिक नेम आ जाए उर्सुस आर्कटस इसाबेलिस, इसाबेलिस, ठीक है, ये इसमें आ जाता है। और अगर देखो हिमालयन वोल्फ है इंडेंजर्ड है, हिमालयन वोल्फ क्या है, इंडेंजर्ड है हमारा। स्नो लेपर्ड जो है हमारा वो क्या है, वल्नरेबल, वल्नरेबल। और रेड पेंडा क्या है हमारा, ये है इंडेंजर्ड, ये क्या है इंडेंजर्ड। तो क्रिटिकल इंडेंजर्ड कौन सा रह गया, एक ही रह गया, हिमालयन ब्राउन बियर, ठीक है। तो इसका जो स्टेटमेंट आ गया, आंसर आ गया वो आ गया सी, ठीक है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 70 पे। कंसिडर द फॉलोइंग, एक बार इसको कट कर देते हैं। Consider the following statement about D six one four G mutation. D six one four G mutation, इसका नाम ही डी सिक्स वन, इसका म्यूटेशन का नाम ही क्यों रखा गया है, क्योंकि इसमें देखो जब भी वायरस क्या, इसमें वायरस ने क्या किया है, सिक्स वन फोर्थ पोजीशन पे, सिक्स वन फोर्थ पोजीशन पे क्या किया है वायरस ने, एस्पार्टिक एसिड को रिप्लेस कर दिया है ग्लाइसिन से, एस्पार्टिक एसिड को रिप्लेस कर दिया है ग्लाइसिन से, किस पोजीशन पे, सिक्स वन फोर पोजीशन पे, इसके लिए इसका नाम है डी सिक्स वन फोर जी, जहाँ पे एस्पार्टिक एसिड को ग्लाइसिन से रिप्लेस कर दिया गया है। तो देख लेते हैं कि क्या है। 70, it is one of the dominant variant of novel corona virus that occurs when the virus upon entering an individual body makes an error in creating copy of itself. ये बिल्कुल सही है, म्यूटेशन है वायरस की, किसकी, कोविड वायरस की। Second, it has shown increased infectivity and great ability in at attaching itself to the cell wall inside an individual's nose and throat and increasing the viral load. ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है कि इससे जो उसकी वायरस की इन्फेक्टिविटी है वो बढ़ गई है, ठीक है। और बस यही है कि ये म्यूटेशन है और इससे वायरस की इन्फेक्टिविटी बढ़ गई है, क्यों ना इसका नाम रखा गया वो मैंने बता दिया। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 71 पे। Which of the following statement about spiral galaxy bar. Spiral galaxy bar के बारे में हमें कुछ स्टेटमेंट बना, कुछ स्टेटमेंट्स जो हैं वो बताने के स्पाइरल गैलेक्सी बार के बारे में। First, bars are complex dynamic structure. Bars ऐसे स्ट्रक्चर होते हैं जहाँ पे स्टार्स फॉर्मेशन नहीं होती, as the region covered by length of the bar does not have enough gas. ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। गैलेक्सी के बीच में मान लीजिए हमारी गैलेक्सी है, इसके बीच में ये बार है, यहाँ पे इनफ गैस नहीं होती है, गैस सारी बाहर है, इसमें इनफ गैस नहीं होती है, तो यहाँ पे जो है स्टार फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा नहीं हो पाती है, तो उसी को बोलते हैं गैलेक्सी के bar, spiral galaxy bar. Second, the Milky Way is barred spiral galaxy. जो मिल्की वे है हमारी वो बार्ड स्पाइरल गैलेक्सी, ये भी बिल्कुल सही है, वहाँ पे भी ऐसा रीजन है जहाँ पे बार्ड रीजन है और वहाँ पे अदर स्टार्स की फॉर्मेशन नहीं हो रही है, ठीक है। तो इसका आंसर जो हो जाता है हमारा सी। क्या आपको समझ में आ गया कि इसका आंसर सी क्यों है? अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 72 पे। Consider the following statements. There are bureaucratic organisation in Indus Valley civilization. Indus Valley civilization में ब्यूरोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशंस थी। सेकंड है कि, अ, the Harappans used dairy for their households only. जो, अ, हड़प्पन्स जो पीपल्स थे वो डेयरी को केवल और केवल हाउस होल्ड्स के लिए यूज़ करते थे। अभी न्यूज़ में आया था कि, अ, पेपर में आया होगा, आपने देखा होगा कि पोर्ट्स मिले हैं वहाँ पे और ऐसा लग रहा है कि केवल हाउस होल्ड्स के लिए नहीं, वो कमर्शियल पर्पज़ के लिए भी, कमर्शियल पर्पज़ के लिए भी वो, अ, उसको यूज़ करते थे। किसको? अ, किसको? क-, डेयरी को, ठीक है, कमर्शियल पर्पज़ के लिए भी यूज़ करते थे, ठीक है। तो हड़प्पन केवल और केवल, अ, हाउस होल्ड्स के लिए नहीं, वो कमर्शियल पर्पज़ के लिए भी उसको यूज़ कर देते थे। और अगर मैं इसके पहले स्टेटमेंट के बारे में बात करूँ तो अगर मैं इसके बारे में बात करती हूँ तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे जो मोस्ट फैसिनेटिंग थिंग थी इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में वो यही थी कि वहाँ पे कोई भी किंग नहीं था, कोई ब्यूरोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन नहीं थी, वहाँ पे केवल और केवल रीजनल इंटरेक्शन थे अलग-अलग, अ, स्टेट्स के बारे में, ठीक है। और इस स्टेटमेंट में, फर्स्ट स्टेटमेंट में मैं बोल रखा कि वहाँ पे ब्यूरोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन थी, लेकिन वहाँ पे कोई किंग नहीं था, कोई ब्यूरोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन नहीं थी, कोई नहीं चलाता था, वहाँ पे सिम्बायोटिक रिलेशनशिप था सोसाइटीज़ के बीच में। तो ये जो हमारी स्टेटमेंट है ये फर्स्ट भी हमारी रॉन्ग हो जाती है। तो इसकी जो दोनों ही स्टेटमेंट है रॉन्ग, हमें पूछा करेक्ट कौन सी है तो करेक्ट तो कोई भी नहीं है, तो आंसर हो गया हमारा डी। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 73 पे। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 73 पे। क्वेश्चन नंबर 73 क्या है? The term rainbow new deal which was in use can be associated with which of the following. Rainbow new deal को किसके साथ हम अटैच कर सकते हैं? फर्स्ट, सॉरी, फर्स्ट है ecological protection of the natural resources, ecological protection करना नेचुरल रिसोर्सेज का। Second, tackling wealth inequality, yes. Third, sustainable public sector initiative for marginalise sector, ये भी है। रिवाइविंग इंडियाज क्राफ्ट, ये भी है। तो इसमें जो सारी स्टेटमेंट है वो रेनबो न्यू डील में हमारी कंप्लीट हो जाते हैं कि उसमें, अ, हमारे मतलब इकोनॉमी को इन्वायरमेंट से जोड़ा गया है, ठीक है। तो जितनी भी इकोनॉमी की चीज़ें और इन्वायरमेंट की चीज़ें सही होती दिखेंगी वो आपको इसमें सही लगा देनी है। इकोलॉजिकल प्रोटेक्शन करना है, वेल्थ इनइक्वालिटी को भी करेक्ट करना है, सस्टेनेबल पब्लिक सेक्टर इनिशिएटिव जो मार्जिनलाइज सेक्टर्स को वो करेगा वो भी करना है, और हमारी इंडिया की क्राफ्ट को भी, ताकि हमारी इकोनॉमिक वेल्थ बढ़े।
ठीक है, इसमें और क्या है, इसमें इसमें इसका मेन पर्पज़ है कि डिग्निफाइड और जो सस्टेनेबल लाइवलीहुड को क्रिएट करना मेजोरिटी ऑफ द पॉपुलेशन के लिए इंडियन इन्वायरमेंटलिस्ट ने इसको सजेस्ट किया है। ठीक है, इसमें इकोलॉजी को और वेल्थ इनक्वालिटी को और इकोनॉमिक जो वनरेबिलिटीज़ हैं उनको मतलब इंटीग्रेट कर दिया जाएगा, सब सारी प्रॉब्लम्स को एक साथ सोल्व करने का एक पैटर्न है ये। किसके मॉडल पे बेस है? इंडियन इन्वायरमेंटलिस्ट ने अगर रेनबो न्यू डील बताई है तो क्या कहीं और ऐसी कोई कुछ चल रहा है? यस, यूएस में चल रही है एक ग्रीन न्यू डील। क्या चल रही है एक यूएस में? ग्रीन न्यू डील। ठीक है, यूएस में चल रही है ग्रीन न्यू डील, उसके बेस पे ही इंडियन इन्वायरमेंटलिस्ट ने बताई है रेनबो न्यू डील। ठीक है, एक यूरे सॉरी यूरोपियन यूनियन में भी एक डील चल रही है, उसको बोलते हैं यूरोपियन ग्रीन डील। उसको क्या बोलते हैं? European green deal, European green deal. ठीक है, तो ये है, ये दो स्टेटमेंट है कि इनके मॉडल के बेस पे इंडियन इन्वायरमेंटलिस्ट ने सजेस्ट किया है कि रेनबो न्यू डील इंडिया में होनी चाहिए। ठीक है, तो ये इसकी जो स्टेटमेंट हो जाती है वो हो जाती है डी। ठीक है, अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 74 पे, सॉरी नीचे ही। The official languages act 1963 provides for which of the following. जो हमारा ये है ऑफिशियल लैंग्वेजेस एक्ट, ये क्या बोलता है? First, only English shall be used for certain specific purposes like resolution, rules, general orders, notification, administration and other reports. केवल इंग्लिश यूज होगी, तो ऐसा नहीं है, इंग्लिश और हिंदी जो है वहाँ पे दोनों ही यूज होंगी, ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट में ऐसा लिखा हुआ है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी हो जाती है रॉन्ग। सेकंड है ऑप्शनल यूज ऑफ हिंदी और other official languages in judgments of Supreme Court. एक चीज़ याद रखना, ऑप्शनल यूज हिंदी का और कोई ऑफिशियल लैंग्वेज का, ये हाई कोर्ट में है, ये हाई कोर्ट में है, सुप्रीम कोर्ट में ऐसा नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में इंग्लिश और हिंदी है, वहाँ पे कोई और अदर ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है। ठीक है, तो सेकंड स्टेटमेंट भी हमारी गलत हो जाती है, फर्स्ट स्टेटमेंट भी गलत हो जाती है, जो इसका आंसर हो जाता है वो हो जाता है हमारा डी। क्या इसके बारे में आपको पता चल गया? ठीक है, अब आ जाता है क्वेश्चन नंबर 78 पे, 75 पे, सॉरी। ठीक है, consider the following statement about National Commission for Protection of Child Rights. National Commission for Protection of Child Right के बारे में हमें कुछ चीज़ें बतानी है कि क्या है। फर्स्ट है the NCPCR has been added in Indian constitution through the constitution forty second amendment act. ठीक है, कि ये जो है हमारा फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट एक्ट में ऐड हुआ है। तो एक चीज़ याद रखना कि ऐसा नहीं है, ठीक है, ये इस एक्ट के अकॉर्डिंग बना ही नहीं। ठीक है, फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट एक्ट में ये बना ही नहीं, ये जो बना है ये बना है Commission for Protection of Child Rights, Commission for Protection of Child Right Act जो 2005 में आया था उसके अकॉर्डिंग ये बना है। बना कब है? 2007 में बना है। ठीक है, तो 1976 में तो सबसे पहले बना ही नहीं है। ठीक है, स्टैट्यूटरी बॉडी है ये, और किसके अंडर है? अगर हम बोले कि एनसीपीसीआर अंडर किसके है? Ministry of women, Ministry of Women and Child Development के अंडर है ये। ठीक है, और ये जो है रिपोर्ट्स किस किस को देता है? सेंट्रल गवर्नमेंट को भी देता है, और अगर अगर वहाँ पे चाइल्ड राइट्स से रिलेटेड, चाइल्ड राइट्स के प्रोटेक्शन से रिलेटेड अगर कोई रिपोर्ट स्टेट गवर्नमेंट की है तो ये उनको भी देता है। ठीक है, हम देख लेते हैं second, the NCPCR is empowered to inquire into the violation of child rights and recommend initiation for proceeding in such cases. Yes, ये भी बिल्कुल सही है, वो इंक्वायर कर सकता है और वहाँ पे रिकमेंड कर सकता है कि यहाँ पे प्रोसीडिंग होनी चाहिए। थर्ड है the NCPCR shall submit an annual report to central government and such report to the commission shall be laid before each house of parliament. ये भी बिल्कुल हमारी सही स्टेटमेंट है कि पार्लियामेंट के सामने भी वो रिपोर्ट उनकी रखनी पड़ेगी, तो इसका आंसर हो जाता है बी, ठीक है, इसका आंसर हो जाता है बी। अब आ जाता है क्वेश्चन नंबर 76 पे। क्वेश्चन नंबर 76 हमारा क्या है कि हमारे जो वल्चर फंड होते हैं वो क्या होते हैं, ठीक है, हमारे वल्चर फंड क्या होते हैं, तो याद रखना अभी जो एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी बनाई है ना, सेम है, उसी को वल्चर फंड भी बोल सकते हैं, ठीक है, उसी को क्या बोल सकते हैं, वल्चर फंड भी बोल सकते हैं। ऐसे फंड्स जो बाय करते हैं ऐसे बॉन्ड्स को जो डिस्ट्रेस्ड हैं और फिर बाद में उनसे प्रॉफिट कमाते हैं और जितना भी होगा वो प्रॉफिट कमा लेते हैं उससे, सॉरी, ठीक है, वो उससे प्रॉफिट कमा लेते हैं। तो जो funds, funds which buy the bonds of distressed firms to make profit, ठीक है, ऐसे फंड्स जो खरीदे जाते हैं डिस्ट्रेस्ड फर्म, डिस्ट्रेस फर्म के बॉन्ड्स जो खरीदे जाते हैं प्रॉफिट बनाने के लिए, ठीक है, ताकि हम उसको सस्ते में खरीद लें और बाद में उसको महंगे में बेच दें, उसको बोलते हैं, अ, वल्चर फंड। याद रखना इसको, उसको बोलते हैं वल्चर फंड, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट, आजकल न्यूज़ में बहुत चल रहा है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 77 पे। निधि प्रोग्राम जो है गवर्नमेंट का वो क्या है? निधि की अगर आप फुल फॉर्म जानते होगे ना तब भी आप इसको कंप्लीट कर लोगे। तो निधि की फुल फॉर्म है national initiative for development, for development and harnessing innovations in India, ठीक है, for harnessing innovations in India, ये है इसकी फुल फॉर्म। अगर ये इसकी फुल फॉर्म है तो, अ, क्या हो गया, इसका आंसर क्या होगा? देखो, देख लो, support the women led self help group, क्या ऐसा है? नहीं। सेकंड है प्रोवाइड एंटरप्रेन्योरशिप तो एस सी एस टी, ऐसा भी नहीं है। देखो इसमें इनोवेशंस को सपोर्ट करना है। फोर्थ स्टेटमेंट देखो, development and harnessing innovations in India, fully full form ही इसमें दे रखी है, ठीक है, तो आपको फुल फॉर्म याद करनी चाहिए। और देखो इसमें ये किसके अंडर है? Department of science and tech के अंडर है ये, ठीक है। ये एंटरप्रेन्योर को, अ, मतलब वो किस, मान ले, मान लो किसी भी एंटरप्रेन्योर के पास कोई आइडिया है, ठीक है, तो ये मतलब लगभग 30,000 पर मंथ इसमें दिए जाएंगे किसी भी एंटरप्रेन्योर को 18 महीने के लिए, और मैक्सिमम जो है इसको दिए जाएंगे 3.5 लाख रुपए अप्रोक्स। 3.6 लाख रुपीज़ पे कैप लगाई गई है कि इससे ज़्यादा नहीं, लेकिन हाँ 30,000 पर मंथ उसको दिए जाएंगे किसी भी आइडियाज़ को कमर्शियलाइज करने के लिए, कि आप कोई भी आइडिया आपके पास उसको कमर्शियलाइज करो, उसको बेचो, ठीक है, हम गवर्नमेंट उसको पैसे प्रोवाइड करेगी। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 78 पे। With reference to G P O N the gigabit passive optical network, G P N के बारे में हमें बताना है कि जो भारत नेट में ये टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही है क्या है। सबसे पहले देख लो, सबसे पहले तो यही कर लो कि इसकी स्पेलिंग क्या है, gigabit passive optical network technology, gigabit passive optical network technology, ठीक है। ये क्या है? फर्स्ट है it uses point to multi point architecture that enable a single optical fibre to serve multiple users. ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है कि एक पॉइंट से मल्टीपल पॉइंट में आर्किटेक्चर इसका जाता है, जो कि हमारा मतलब पैसे ही बच जाते हैं वही, ठीक है ना, एक जगह से मल्टीपल पॉइंट्स में ये, अ, पहुंचा देता है। सेकंड है this technology has low power consumption and hence suitable for rural India. ये जो है ये, अ, रूरल इंडिया के लिए सूटेबल है क्योंकि इसमें जो पावर का कंजप्शन है वो बहुत कम होता है। ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, दोनों स्टेटमेंट सही है, तो जिसका आंसर आ जाता है वो जाता है हमारा सी। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 79 पे।
क्वेश्चन नंबर 79 क्या है? Which among the following sources of renewable energy comes under the policy of renewable purchase obligation India? Renewable purchase obligation के अंडर कौन सी हमारी जो है वो आती है? आपको रिन्यूएबल परचेज करना ही होगा, मतलब डिस्कॉम कंपनीज को ऐसा कर दिया गया है कि आपको रिन्यूएबल से कुछ परसेंट जो, अ, एनर्जी है वो लेनी ही होगी, खरीदनी होगी, ठीक है। तो कंपलसरी बना दिया गया उनको, इसलिए उसको बोला गया है रिन्यूएबल परचेज ऑब्लिगेशन, ठीक है, डिस्कॉम्स के लिए ये। तो क्या क्या है उसमें, तो याद रखना ये सारे ही हैं, सोलर एनर्जी भी है, स्मॉल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट भी है, लार्ज हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स भी हैं, ठीक है, और ओशन एनर्जी भी है, क्योंकि ये सारी ही जो एनर्जी है ये, अ, रिन्यूएबल एनर्जी में आती है, ठीक है। तो सारी एनर्जी, तो जो इसका आंसर हो जाता है वो हो जाता है हमारा डी, ठीक है, ये इसका जो आंसर हो जाता है वो हमारा हो जाता है डी। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 80 पे। क्वेश्चन नंबर 80 क्या है? Universal service obligation fund. Universal service obligation fund क्या है, सबसे पहले देख लेते हैं। It was set up through an act of parliament to improve telecom services in rural areas. ये जो है ये, अ, यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड है, ये टेलीकॉम सर्विस को इम्प्रूव करने के लिए लाया गया था रूरल एरियाज में। सेकंड स्टेटमेंट है the financial, uh, resources for this fund are raised through universal service levy of 5% of adjusted gross revenue of telecom service providers. तो ये जो दोनों ही स्टेटमेंट है, ये हमारी दोनों ही स्टेटमेंट सही है कि ये जो इससे जो फंड लिया जाएगा ये यहाँ से लिया जाएगा, और यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड को भी हमारे एक्ट के अंदर, कौन से एक्ट के अंदर, अभी इसमें एक्ट नहीं बताया, तो वो जो एक्ट है वो है Indian, Indian telegraph, Indian telegraph amendment, Indian telegraph amendment act 2003 के अकॉर्डिंग, 2003 के अकॉर्डिंग जो है इसको स्टैट्यूटरी स्टेटस दिया गया है यू एस ओ एफ को, यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड, ठीक है। इसको क्या दिया गया है, स्टैट्यूटरी, और इसमें जो फंड्स हैं वो कहाँ से रेज किए जाते हैं, यूनिवर्सल सर्विस लेवाई से 5% जो हमारे एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू पे लगती है। तो जो इसका आंसर हो जाता है वो हमारा हो जाता है सी, दोनों स्टेटमेंट सही है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 81 पे। क्वेश्चन नंबर 81 क्या कहता है, डिफेंस एक्विजिशन प्रोसीड्यूर के बारे में बताना है जो कि 2022 में था। कंसिडर फॉलोइंग स्टेटमेंट फर्स्ट, देखो डिफेंस एक्विजिशन प्रोसीड्यूर अभी क्या किया है गवर्नमेंट ने, अभी देखो देख लेते हैं। All international defence deal with capital purchase of above 2000 crore have would have an offset clause of 30%। जो ये है उसमें ऑफसेट क्लोज होगा, अ, 30% का। ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। अगर 2000 से नीचे की कोई हमारी डिफेंस डील आती है तो उसमें ऑफसेट क्लोज नहीं होता। ऑफसेट क्लोज क्या होता है, टेक्नोलॉजी, अ, डालने का होता है, टेक्नोलॉजी देने का, कि देने का हमारा क्लोज होता है। टेक्नोलॉजी देना कैसे, जैसे कि हम, अ, मान ले रफाल ही खरीद रहे हैं, अ, मान ले हमने 36 उस, उनसे प्लेन मान ले, मान लो कि 1000 करोड़ में हमारे, अ, 100 हमारे जहाज आ जाते हैं, ठीक है, लेकिन हमने 90 ही लिए, 10% पैसा हमने दे दिया ऑफसेट के लिए कि आप हमें उसकी टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कर दो, ठीक है, ताकि हम अपने, अ, डोमेस्टिक मार्केट में उसको बना सकें, उसको बोलते हैं ऑफसेट क्लोज, ठीक है। तो यही है कि 2000 से नीचे वाले में ऑफसेट क्लोज नहीं होगा, 2000 से ऊपर वाला, अ, 2000 करोड़ से ऊपर वाले का जो होगा उसमें होगा सारे इंटरनेशनल डिफेंस डील्स में। सेकंड है the offset obligation in case of intergovernmental, uh, agreements would be higher as compare to normal defence deal. याद रखना इंटर गवर्नमेंटल एग्रीमेंट जो भी होंगे, जो गवर्नमेंट आपस में खरीदेंगी डिफेंस का सामान, उसमें कोई भी ऑफसेट क्लोज नहीं होगा, टोटली रिमूव कर दिया गया है, ठीक है, ये, ये नहीं है। तो इसका जो आंसर जाता है हमारा हो जाता है ए, ठीक है, ये टोटली रिमूव कर दिया गया। अब जाते हैं क्वेश्चन नंबर 82 पे।
Which among the following international agency publishes the food price index? Food price index को कौन निकालता है? फूड प्राइस इंडेक्स को कौन निकालता है? तो आपने तो ये पढ़ा ही होगा बड़े अच्छे से। कौन निकालता है? Food and agriculture organisation. Food price index को निकालता है कौन? एफ ए ओ को निकालता है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। ये कब, कब इंट्रोड्यूस किया गया था? 1996 में इंट्रोड्यूस किया गया था। कब इंट्रोड्यूस किया गया था फूड प्राइस इंडेक्स? 1996 में इंट्रोड्यूस किया गया था। और मंथली चेंज देखता है ये कि इंटरनेशनल प्राइसेस जो होते हैं फूड कमोडिटीज़ के, उनका मंथली कैसे चेंज होता है, कौन सा देखता है? मंथली, मंथली चेंज को ये नोटिस करता है फूड प्राइस इंडेक्स, ठीक है, मंथली चेंज को नोटिस करता है। तो ये चीज़ आपको, और अगर हम और चीज़ें बात करें कि F A O, F A O के बारे में ही बात कर लेते हैं, ठीक है, एफ ए ओ के, और हाँ इसका अगर बेस ईयर की, फूड प्राइस इंडेक्स के बेस ईयर की हम बात करें ना, तो इसका बेस ईयर है 2014-15, 14-15, ठीक है, ये इसका बेस ईयर है, ठीक है। अगर हम अब, अब देखो, अब ये जो पढ़ने लगे कि हम F A O, F A O के बारे में ही पढ़ लेते हैं। जो एफ ए ओ है ये कब बनी थी? 1945 में बनी थी। और फूड प्राइस इंडेक्स कब शुरू किया था? 1996 में, ठीक है, बहुत साल बाद। तो ये बनी थी 1945 में। ये यूएन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है, याद रखना। हेडक्वार्टर कहाँ पे है इसके? इटली में है, रोम में, ठीक है। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि इंडिया में इसकी नोडल एजेंसी कौन सी है? Ministry of agriculture, ministry of agriculture इसकी नोडल एजेंसी है इंडिया में, ठीक है, नोडल एजेंसी है इंडिया में इसकी। और चीज़ें की बात करें कि बहुत सारे, देखो ये तो हो गया फूड प्राइस इंडेक्स एफ ए ओ निकालती है, और भी बहुत सारी रिपोर्ट्स जो हैं वो, ये निकालती है एफ ए ओ। जैसे कि आती है देखो सोफी, सोफा, सोको, सोफो, सोफिया, ये सारी ऐसी ऐसी जितने भी रिपोर्ट है ना, ये सारी एफ ए ओ ही निकालती है। सोफी मतलब state of food security and nutrition in world, SOPA मतलब state of food and agriculture, SOCO मतलब state of agriculture commodity market, SOFO मतलब स्टेट, सोफो मतलब स्टेट ऑफ वर्ल्ड प्रोटेस्ट जो भी है, और सोफिया मतलब state of world fisheries and aquaculture के बारे में जो है, फिश एंड एक्वाकल्चर के बारे में। तो जितने रिपोर्ट हैं ये सारी पब्लिकेशंस को निकालती है एफ ए ओ, को निकालती है F A O, food and agriculture organisation. तो ये चीज़ याद रखना एफ ए ओ के बारे में। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे, question number 83, viability gap funding. Viability gap funding क्या होता है? जब भी कोई इकोनॉमिकली साउंड कोई भी प्रोजेक्ट होता है, अगर उसमें फंडिंग की कमी होती है तो गवर्नमेंट उसमें कुछ फंडिंग डाल देती है, उसको बोलते हैं वायबिलिटी गैप फंडिंग। तो देख लेते हैं, it provides financial support only to the financial viable PPP projects. ये जो है ये कहाँ पे पैसे डालती है? जहाँ जो कि फाइनेंशियली वायबल प्रोजेक्ट होते हैं। एक चीज़ याद रखना, अभी मैंने बोला कि economically sound, economically sound, economically sound but financially inviable, financially viable नहीं होंगे, फाइनेंशियली इनवायबल होंगे, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग हो जाती है, फाइनेंशियली इनवायबल होंगे, इकोनॉमिकली साउंड होंगे, मतलब ऐसा लग रहा है कि हाँ ये सही पैसे में बना रहे हैं लेकिन इनके पास उतने भी पैसे नहीं है बनाने के, ठीक है, वो चीज़ बात है। सेकंड है the nature of financial assistant is in the form of loans at cheaper rates of interest. तो एक चीज़ याद रखना, जब भी वायबिलिटी गैप फंडिंग होती है वो लोन्स की फॉर्म में नहीं होती, वो किसके फॉर्म में होती है? गवर्नमेंट ग्रांट्स देती है। किसकी फॉर्म में होती है? ग्रांट्स देती है। और ग्रांट मैक्सिमम गवर्नमेंट कितना देते, दे सकते हैं? 20% of total project cost. Total project cost का केवल 20% ही गवर्नमेंट ग्रांट के रूप में दे सकते हैं वायबिलिटी गैप फंडिंग में, ठीक है। तो ये क्या आपको चीज़ समझ में आ गई?
ठीक है। और अभी आप याद रखना कि अभी आत्मनिर्भर भारत के अंदर गवर्नमेंट जो है, अगर आप सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर में अगर कोई कंस्ट्रक्शन कर रहे हो तो वहाँ पे जो ये कैप है ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट इंक्रीज करने की बात कर रहे हैं, केवल और केवल जब जो सोशल इंफ्रा बना रहे हैं, और चीज़ें नहीं, सोशल इंफ्रा जो क्रिएट कर रहे हैं जैसे कि हेल्थ हो गया, एजुकेशन हो गया, इन चीज़ों में जो इकोनॉमिकली साउंड प्रोजेक्ट्स हैं उनमें थर्टी परसेंट बढ़ाने की बात कर रही है, ठीक है। लेकिन और सभी प्रोजेक्ट में अभी ट्वेंटी परसेंट ही कंटिन्यू रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई। और ये सेकंड स्टेटमेंट क्या है, the nature of financial assistant is in the form of loans, नहीं लोन्स की फॉर्म में नहीं होता है। तो पहली स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, सेकंड रॉन्ग है, तो एक एक आंसर बच गया D. This scheme is implemented by ministry of finance, जो स्कीम को इंप्लीमेंट करता है वो कौन है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को, कि उसी को पैसे देने हैं, ग्रांट देना है, ठीक है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर एटी फोर पे। C R I F, central road and infra fund, consider the following statement. C R I F के बारे में हमें कुछ स्टेटमेंट बतानी है, ठीक है। तो देख लेते हैं कि the proceeds of fund can be use to finance both commercial and social infra. देखो ये जो फंड होगा ना, central road and infra fund, ये दोनों ही कमर्शियल हो चाहे सोशल हो, दोनों इंफ्रा प्रोजेक्ट्स के लिए कंस्ट्रक्शन के लिए यूज होगा, बिल्कुल सही है। Second, the fund is under the administrative control of ministry of road transport and highway. ये जो है ये ministry of road transport and highway के अंडर है। क्या ये स्टेटमेंट सही है? देखो ये पहले था रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे के अंडर ये फंड, लेकिन अभी जो है ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस मतलब डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के पास है। किस अगर मिनिस्ट्री की बात करें तो किस में है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में है ये, ठीक है। Ministry of road transport and highway में अभी नहीं है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में इसको डाल दिया गया है। उसके अंडर भी कौन सा department, department of economic affairs, department of economic affairs. तो ये स्टेटमेंट इसकी हमारी सही हो जाती है। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 85 पे। With reference to the fixed term employment provided under the industrial relation code 2020, industrial relation code जो 2020 आया है उसमें जो फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट की बात की गई है उसके बारे में स्टेटमेंट दी गई है। The fixed term The fixed term employees are employed within company under the written contract through a contractor or an agency. देखो याद रखना, फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट मतलब कोई भी एम्प्लॉयर और कोई भी जो वर्कर होता है उसके बीच में क्या होता है, एक कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। एम्प्लॉयर और वर्कर के बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है कि आप इतने टर्म के लिए हमारी कंपनी में रहोगे, ठीक है, आप इतने टर्म के लिए हमारी कंपनी में रहोगे फिक्स टर्म के लिए, उसके बाद आपको ऑटोमेटिकली निकाल दिया जाएगा, अगर आपका एक्सटेंशन नहीं हुआ तो आपको निकाल दिया जाएगा, ये चीज़ होती है। लेकिन उसमें कोई भी बीच में कॉन्ट्रैक्टर नहीं होता, एक चीज़ याद रखना, उसमें कोई भी बीच में कॉन्ट्रैक्टर नहीं होता, डायरेक्ट एम्प्लॉयर और वर्कर जो है वो डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट हो जाती है हमारी रॉन्ग कि कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू होता है, ये तो बिल्कुल रॉन्ग है। सेकंड स्टेटमेंट है the fix term employees are on the payroll of the establishment. बिल्कुल अगर उनको फिक्स टर्म दे रहे हैं तो बिल्कुल वे एक पेरोल में भी होते हैं और उनको सेम बेनिफिट प्रोवाइड किए जाते हैं जो परमानेंट एम्प्लॉयज़ को किए जाते हैं, ये भी बिल्कुल हमारी सही स्टेटमेंट है, ठीक है। तो इसमें जो आंसर हो गया हमारा बी, ठीक है, इसका आंसर हो गया हमारा बी। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 86 पे। क्वेश्चन नंबर 86 क्या है, with reference to the code on wages, with reference to code on wages 2019 के बारे में मैं स्टेटमेंट बतानी है। Under this code only the centre has been empowered to fix the minimum wages. इसमें केवल बताया गया है कि केवल जो सेंटर है वही मिनिमम वेज फिक्स करता है, बिल्कुल नहीं, ऐसी बात नहीं है, मिनिमम स्टेट गवर्नमेंट्स को भी वेजेस प्रोवाइड करने की इसमें छूट दी गई है। सेकंड है It provide for a national level floor wage which should be uniform across different states in India. देखो डिफरेंट स्टेट्स में डिफरेंट वेजेस लेवल है, डिफरेंट वहाँ का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, डिफरेंट डिफरेंट है। तो नेशनल लेवल का एक फ्लोर लेवल वेज कहीं पे भी नहीं होगा, स्टेट अपने हिसाब से करेंगी, ठीक है, स्टेट अपने हिसाब से वहाँ पे वो करेंगे। थर्ड है it is applicable to the workers in both organised and inorganised, ये बिल्कुल सही है। कोड ऑफ वेजेस एक्ट होगा वो चाहे उस स्टेट में ऑर्गेनाइज सेक्टर चाहे इनऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज सेक्टर दोनों के लिए एप्लीकेबल होगा, लेकिन स्टेट अपने हिसाब से उसको मैनिपुलेट कर सकती है। तो जिसका आंसर हो जाता है वो डी, क्योंकि ना फर्स्ट सही है ना सेकंड सही है। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 87 पे। ये अभी अभी जो बिल पास हुए ना उनके ऊपर ये क्वेश्चन बनाए हुए हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, देख लेना। The code on social security, the code on social security 2020 subsume which of the following regulations, uh, relating to the social security, retirement and employment benefit. तो याद रखना 9 लॉज को इसमें सबस्यूम किया गया है, 9 लॉज को इसमें सबस्यूम किया गया है। उसमें ये भी आता है, ये भी आता है, ये भी आता है, ये भी आता है। देखो अगर आपको मोटा मोटा याद करना हो, देखो कुछ लॉज होते हैं उनके ईयर याद कर लो तो उससे हो जाएगा। देखो 1923, 1948, 1952, 1959, 1961, 1972, 1981, 1996, 2008। एक चीज़ याद रखो, इसमें ना एक 30 वाली लाइन नहीं आई है और सारी लाइन आई है। बाई चांस आपको कोई दे दे कि 30 में कोई लो बना हुआ दे दे कि ये भी उसमें सबस्यूम किया गया, नहीं, देखो 20 आ गया, 30 नहीं आया, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 2008 हर हर आ गया है और 2010 के बाद भी कोई नहीं आया है, ठीक है। तो ये ही याद रख लेना, मोटा मोटा इतना याद रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चारों लोज हो गए तो चारों ही इसके अंदर है, तो जो इसका आंसर हो जाता है वो हो जाता हमारा डी, ठीक है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 88 पे। कौन सी स्टेटमेंट हमारी रिवेन्यू डेफिसिट के बारे में सही है? रिवेन्यू डेफिसिट आपको पता ही होगा क्या होता है। Revenue deficit is the excess of its total revenue expenditure to its total revenue deficit. Revenue deficit क्या होता है? Revenue receipts minus revenue expenditure, ठीक है। हमारा कितना रिवेन्यू रिसिप्ट्स है और हमारा कितना रिवेन्यू एक्सपेंडिचर है जो हम ज-, अ, हाथों हाथ ले भी लेते हैं और ख़त्म भी कर देते हैं, ठीक है। उसको बोलते हैं रिवेन्यू, उसको क्या बोलते हैं? Revenue deficit. सेकंड है, a revenue deficit indicates that the government does not have sufficient revenue for the normal functioning of government tax. अभी मैंने क्या बोला, रिवेन्यू रिसिप्ट्स क्या होती हैं, जो गवर्नमेंट, अ, मतलब लेती है, जल्दी जल्दी आता है, जैसे टैक्स है हर महीने आता है, अ, और कुछ है जो हर महीने आते हैं, ठीक है। और कुछ और है क्या है, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर, मतलब जैसे कि टीचर्स की सैलरी देनी है या फिर एम्प्लॉयर्स की सैलरी देनी है, वो भी हर महीने जाती है, तो ऐसा है। इसमें भी घाटा होना मतलब गवर्नमेंट अपने नॉर्मल फंक्शनिंग को भी नहीं कर पा रही है, मतलब गवर्नमेंट के पास उतना रिवेन्यू भी नहीं आ रहा है कि वो अपना नॉर्मल काम कर पाए, ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। थर्ड है, in case of revenue deficit, revenue deficit जब होता है, the government usually tries to curtail, curtail मतलब रोकना, बंद करना, द एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस को रोकने की कोशिश करती है और इंक्रीज द टैक्स, और टैक्स को बढ़ाने की कोशिश करती है ताकि उसके पास रिसिप्ट ज़्यादा है। ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। अगर हमारे पास पैसे कम होंगे तो हम क्या सोचेंगे, हमारा खर्चा कम हो जाए और हम हमारी इनकम ज़्यादा हो। इनकम ज़्यादा के लिए क्या करेंगे, टैक्स करेंगे अभी और नॉन टैक्स रिसिप्ट को बढ़ाएंगे, जैसा अभी कर रहे हैं, पेट्रोल 40 रुपये का है और उस पर टैक्स जो है 60 रुपीज़ लगा रहे हैं, ठीक है।
जोक्स अपार्ट, ठीक है। तो इसका जिसका आंसर हो जाता है वो हो जाता है डी, ठीक है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 89 पे। Which of the following statements are correct? कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है? NASA's EYES is a web based program which enables its user to go on to a virtual journey on NASA's spacecraft. जो, अ, नासा की आईज हैं वो एक वेब बेस्ड प्रोग्राम, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है कि जो, अ, ये है ये एक वेब वेब बेस्ड प्रोग्राम है जिसमें नासा जो है वर्चुअल जर्नी करवाएगा स्पेसक्राफ्ट की, ठीक है। सेकंड है Juno provides crucial data and, uh, inputs for NASA's eyes on solar system, ये भी बिल्कुल जूनो मिशन जो है वो इसको प्रोवाइड करवाएगा। तो इसका जो दोनों ही स्टेटमेंट है वो सही है, ठीक है, नासा आईज के बारे में। और जो इसके बारे में डिटेल है वो हम करेंगे साइंस एंड टेक के लेक्चर में। 90 आ गया, which of the following statements are correct about fiscal deficit. Fiscal deficit के बारे में हमारी कौन सी चीज़ है? फिस्कल डेफिसिट क्या होता है? घाटा, ठीक है। Fiscal total, uh, revenue minus total expenditure, उसको बोलते हैं fiscal deficit. Fiscal deficit gives the amount needed by the government to meet its expenses. अगर वो घाटा होगा तो गवर्नमेंट लेगी ना कहीं से। अगर मान ले हमें घाटा हो गया, मान ले गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर कर रही है 100 रुपये और उसको मिल रहा है रिवेन्यू में 90 रुपये, तो जो 10 रुपये वो खर्चा करेगी वो कहाँ से करेगी? उधारी लेके करेगी। तो यही बोला है कि the fiscal deficit gives the amount needed by the government to meet it, अपने एक्सपेंसेस को मीट करने के लिए जो अमाउंट होता है वही है, ठीक है। सेकंड है a large fiscal deficit means a less amount of borrowing. देखो लार्ज फिस्कल डेफिसिट मतलब ज़्यादा, 10 की जगह ये 40 हो गया, जा-, जितना ज़्यादा हो उतना ज़्यादा गवर्नमेंट लोन लेगी, ठीक है, उतनी ज़्यादा अमाउंट बोरोइंग होगी तो लेस नहीं होगी, वो जितना ज़्यादा होगा उतनी ज़्यादा होगी, ठीक है। तो सेकंड स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग हो जाती है। तो अगर सेकंड रॉन्ग है और हमारी फर्स्ट सही है, ठीक है। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 91 पे। क्वेश्चन नंबर 91 क्या है हमारा कि primary deficit shows the amount of government borrowing specifically to meet the expenses of borrowing by removing the interest payment. देखो प्राइमरी डेफिसिट क्या होता है, देखो अभी हमने पढ़ा प्राइमरी डेफिसिट क्या होता है। प्राइमरी डेफिसिट होता है फिस्कल डेफिसिट माइनस जो हम इंटरेस्ट पेमेंट दे रहे हैं पिछले महीनों की, इंटरेस्ट पेमेंट दे रहे हैं पिछले महीनों की, उसको बोलते हैं हम प्राइमरी डेफिसिट। प्राइमरी डेफिसिट मतलब अभी का खर्चा, फिस्कल डेफिसिट माइनस पीछे वाला नहीं हमें निकालना, ठीक है, ठीक है, मतलब नो, ये, ये होता है प्राइमरी डेफिसिट। सेकेंड है, ये बिल्कुल सही है, शोज दी, देखो primary deficit shows the amount of government borrowing specifically to meet the expenses by removing the interest payment. हमें कितना लेना पड़ रहा है अगर हम पिछले वाले इंटरेस्ट पेमेंट्स को कम कर देते हैं, बिल्कुल सही बात है। ये क्या ये स्टेटमेंट सही बैठ रही है? बिल्कुल बैठ रही है। सेकंड फिस्कल डेफिसिट अभी बोला था मैंने, ये बोरोइंग को ही बोलते हैं, बोरोइंग को ही बोल देते हैं, ठीक है। सेकंड ए zero primary deficit, zero primary deficit का मतलब, जीरो प्राइमरी डेफिसिट का मतलब ये वाली जो, अ, मतलब मान ले पिछले साल की जो हमने इंटरेस्ट देना है वो हमें 100 रुपये देना है, और अभी जो हमने बोरोइंग की है वो भी 100 रुपये की है, इसका मतलब अभी जो हम खर्चा कर रहे हैं वो हमारा टोटल कंप्लीट हो जा रहा है, मतलब हमारा रेवेन्यू डेफिसिट कुछ नहीं आ रहा है, मतलब अभी हम फाइनेंशियली वायबल हैं, ठीक है, अभी हम फाइनेंशियली वायबल है, केवल जो हमारा घाटा बचा वो पिछला इंटरेस्ट पेमेंट का बचा हुआ है, उसको बोलते हैं जीरो प्राइमरी डेफिसिट। मतलब 100 माइनस 100 अगर हम उसको बोलते हैं, अ, जीरो, तो जीरो हो गया, जीरो हो गया मतलब zero means the need for borrowing to meet the interest payment, केवल और केवल बोरोइंग की जो हमें नीड पड़ेगी वो इंटरेस्ट पेमेंट के लिए पड़ रही है, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। केवल और केवल जो हम बोरो कर रहे हैं वो इंटरेस्ट पेमेंट की नीड के लिए कर रहे हैं जीरो प्राइमरी डेफिसिट में, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। क्या आपको चीज़ समझ में आई? तो दोनों ही जो स्टेटमेंट है वो हमारी सही है। प्राइमरी डेफिसिट में क्या होता है? Fiscal deficit minus interest payment, ठीक है, इंटरेस्ट पेमेंट, ठीक है, इंटरेस्ट पेमेंट। अब अगर हमारा फिस्कल डेफिसिट जीरो है, मान ले अभी मान ले फिस्कल डेफिसिट हमारा जीरो, हमें कोई घाटा ही नहीं हो रहा, केवल और केवल हम जो पैसा ले रहे हैं वो पिछले इंटरेस्ट पेमेंट के लिए ही ले रहे हैं, तो हंड्रेड माइनस हंड्रेड कितना हो जाएगा, जीरो। तो प्राइमरी डेफिसिट जब जीरो होगा तो अभी जो हम फाइनेंशियली वाइबल हैं, केवल और केवल जो हम पैसे ले रहे हैं वो पिछले साल की इंटरेस्ट पेमेंट को चुकाने के लिए ले रहे हैं। ये बहुत बच्चों को समझ में नहीं आता, तो इसलिए मैंने अच्छे से समझा दिया। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 92 पे। क्वेश्चन नंबर 92 क्या कि बांधवगढ़ नेशनल पार्क कहाँ पे है, ठीक है, बांधवगढ़ नेशनल पार्क कहाँ पे है, तो याद रखना बांधवगढ़ नेशनल पार्क जो है वो कर्नाटका में नहीं है, वो कहाँ पे है, एमपी में है। कहाँ पे है, एमपी में। तो फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी होगी रॉन्ग। सेकंड है बांदीपुर नेशनल पार्क, क्या बांदीपुर नेशनल पार्क एमपी में है? नहीं, वो कहाँ पे है, कर्नाटका में है, तो इसको हम क्रॉस साइन ही लगा देते हैं। बांधवगढ़ एमपी में है और बांदीपुर कर्नाटका में है। थर्ड देख लेते हैं गुरु घासीदास संजय नेशनल पार्क, ये क्या है, छत्तीसगढ़ में, बिल्कुल सही है, ये कहाँ पे है, छत्तीसगढ़ में। तो जो इसका आंसर हो जाता है वो हो जाता है हमारा बी। 92 का जो आंसर हो जाता है वो हो जाता है बी, याद रखना इनको। अब आ जाते हैं नाइन्टी थर्ड पे, which of the following statements are correct about Lake Victoria. Lake Victoria के बारे में हमें कुछ स्टेटमेंट बतानी है कि कहाँ है। देखो आपको पता होगा लेक विक्टोरिया कहाँ पे है, South Africa, sorry South Africa बोल रही हूँ, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में, ठीक है। फर्स्ट है Lake Victoria is the largest lake in Africa. जो ये लेक विक्टोरिया है ये लार्जेस्ट लेक है विक्टोरिया, सॉरी अफ्रीका का, बिल्कुल ये लार्जेस्ट लेक है। Second, it is chief reservoir of Nile river. ये जो है ये चीफ रिजर्वायर नील रिवर का, बिल्कुल आपको पता होगा कि लेक विक्टोरिया से ही जो व्हाइट नील है वो निकलती है, ठीक है। और एक होता है लेक टाना, लेक टाना वहाँ से कौन सी निकलती है, ब्लू, ब्लू नील नाइल रिवर निकलती है, ठीक है। थर्ड है the Tropic of Capricorn passes through Lake Victoria. क्या Tropic of Capricorn, um, Lake Victoria, Victoria से पास होता है? बिल्कुल गलत है। ट्रॉपिक ऑफ यहाँ पे जो लेक विक्टोरिया से पास होता है वो होता है इक्वेटर। लेक विक्टोरिया से जो पास होता है वो होता है इक्वेटर। और मेनली जो, अ, इससे जो बाइंडिंग कंट्रीज हैं, मतलब क-, तीन कंट्रीज इसको सराउंड करती हैं, वो होती है Kenya, Kenya, Uganda, Uganda and Tanzania, Tanzania, ठीक है। ये तीन कंट्रीज इसको सराउंड करती हैं। इक्वेटर इससे पास होता है और ये ब्लू वाइट नाइल का ये चीफ रिजर्वायर है और लेक विक्टोरिया इसका लार्जेस्ट, मतलब लार्जेस्ट लेक है अफ्रीका का। ये ती-, तो इसको सॉरी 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 इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए। थर्ड तो स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, ठीक है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 94 पे। मेहरगढ़ के बारे में हमें कुछ बताना है। Mehrgarh, Mehrgarh lies on the Kachi plains of Balochistan. जो मेहरगढ़ है वो, अ, बलोचिस्तान के काची प्लेन में है। ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ये वहाँ के काची प्लेन में ही है, ठीक है। सेकंड है it is first known agrarian society where animals and plants were domesticated in South Asia. ये जो है पहली एग्रेरियन सोसाइटी है जहाँ पे एनिमल्स और प्लांट्स को डोमेस्टिकेट किया गया था साउथ अफ्रीका में। ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ठीक है। मेहरगढ़ वही टाउन है, ठीक है, इंडस वैली सिविलाइजेशन का टाउन है। तो ये जो इसका आंसर हो जाता है वो हो जाता है सी, आंसर हो जाता है सी, ठीक है। अब आ जाता है क्वेश्चन नंबर 95 है, which of the following statements are correct. कौन सी स्टेटमेंट हमें सही, हमें बतानी कौन सी स्टेटमेंट सही है। The Greek ruler Menander was a Buddhist. जो मिनेंडर था वो बुद्धिस्ट था, बिल्कुल ये आपने सुना होगा, मिनेंडर बुद्धिस्ट था। Second, Kushan rulers worshipped Buddha only. जो कुषाण रूलर्स थे वो केवल बुद्ध को पूजते थे, ये बिल्कुल गलत बात है। वो शिव, शिव, विष्णु, विष्णु और बुद्धा तीनों को ही पूछते थे, ठीक है, शिव विष्णु बुद्धा तीनों को पूछते थे, तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है और ए सी है। ये जो क्वेश्चन है ये हम कहाँ करवाएंगे अच्छे से, हिस्ट्री वाले पार्ट में। अगर आपने नहीं देखा है तो हमारी प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए, वहाँ देख लीजिए, ठीक है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 96 में, which of the following statements are correct about Great Barrier Reef. Great Barrier Reef के बारे में हमें स्टेटमेंट बतानी है। The Great Barrier Reef is located on the south west coast of Australia. जो ग्रेट बैरियर रीफ है वो, अ, ऑस्ट्रेलिया के साउथ वेस्ट कॉर्नर पे, देखो ये मान ले हमारे, हमने ऑस्ट्रेलिया मान लिया, ऑस्ट्रेलिया की साउथ वेस्ट पे है, तो ये नहीं, जो हमारी आप सभी को पता होगा इधर इस साइड पे है, मान लीजिए ये ऑस्ट्रेलिया है तो ग्रेट बैरियर रीफ यहाँ पे है, कहाँ पे, नॉर्थ, अ, ईस्ट में, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट में है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट होगी हमारी रॉन्ग कि ये वहाँ पे नहीं है। Second, it is only living thing on earth visible from space, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ये केवल और केवल अकेली चीज़ है लिविंग थिंग जो हमें अर्थ से दिखती है, ठीक है। तो इसका जो आंसर हो जाता है वो हो जाता है बी, इसका जो आंसर हो जाता है वो हो जाता है बी। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 97 पे, which of the following statements are correct about Vyommitra. Vyommitra के बारे में हमें कुछ स्टेटमेंट्स बतानी है। First, Vyommitra is a male humanoid. क्या आपको लगता है व्योममित्रा, आपने सबने ही शायद इसका फोटो देखा होगा, ये क्या है, एक फीमेल ह्यूमेनॉइड है। क्या है, एक फीमेल ह्यूमेनॉइड है। अगर हम फर्स्ट स्टेटमेंट कट कर देते हैं ना तो डायरेक्ट हमारा आंसर आ जाता है बी, ठीक है। और भी देख लेते हैं, चलो देख लेते हैं, फैक्ट पढ़ लेते हैं इसके बारे में। ये किसने बनाया है, इसरो ने बनाया है। It has been built for ISRO's first unmanned Gaganyaan mission. किसके लिए, गगनयान मिशन के लिए। अगर बाई चांस वहाँ पे लिख दें इसरो के पहले अनमैंड शुक्रयान मिशन के लिए बनाया, बिल्कुल नहीं, गगनयान के लिए ये बनाया। थर्ड है, it can monitor module parameters, alert the astronauts and perform life support operation. ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 98 पे, which of the following statements are correct about Skill India mission. Skill India mission के बारे में हमें कुछ स्टेटमेंट बतानी है कि कौन सी स्टेटमेंट सही है स्किल इंडिया मिशन के बारे में, ठीक है। फर्स्ट है, the mission aims at vocational training and certificate of Indian youth for a better livelihood and respect in this society. बिल्कुल सही है कि केवल, अ, जो स्किल इंडिया मिशन है वो रिकॉग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग का भी कंसेप्ट है उसमें कि अगर आपको पहले कोई चीज़ आती है तो आपको भी, उसका भी सर्टिफिकेट दे दिया जाएगा, ठीक है। तो ये वोकेशनल ट्रेनिंग का बिल्कुल बात करता है। Second, it aims to train over 70 crore people in India in different skills by 2020। जो ये है ये 70 करोड़ पीपल्स को वो करना चाहता, तो देखो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है, 70 करोड़ नहीं 40 करोड़ पीपल्स को, 40 करोड़ पीपल को ये 2022 तक डिफरेंट स्किल्स देनी चाहती है इस स्कीम में, ठीक है। 40 करोड़ पीपल है, 70 करोड़ नहीं है, तो जो इसका आंसर हो जाता है वो हो जाता है हमारा ए, ठीक है। कब लॉन्च हुई थी, 2015 में लॉन्च हुई थी, ठीक है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 99 पे, हृदय स्कीम, हृदय स्कीम, ठीक है। हृदय मतलब national heritage city development and augmentation योजना, हृदय स्कीम। फर्स्ट है, the main objective of Hriday is to preserve the character of the soul of the heritage city and facilitate inclusive heritage linked heritage linked urban development by exploring various avenues including involving the private sector. Private sector को भी इसमें इन्वॉल्व किया जाएगा, ये भी, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, इसमें ये है। सेकंड है, it is central sector scheme, yes इसमें ये भी है कि ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, 100% जो फंडिंग है इसमें वो कहाँ से आएगी, गवर्नमेंट से आएगी। 2015 में ये लॉन्च की गई है और किस मिनिस्ट्री के अंदर है, ministry of housing and urban affairs के अंदर है, ठीक है। और एक और चीज़ याद रखना, इसमें 12 सिटीज़ को इन्वॉल्व किया गया। कितनी सिटीज़ को इन्वॉल्व किया गया, 12 सिटी। अगर मैं बोल ही दूँ, देख लेते हैं, फिर भी देख ही लेते हैं। अजमेर, अमरावती, मथुरा, पुणे, वाराणसी, ठीक है, वाराणसी, पुणे, गया, वेलमकानी, वारंगल, जो भी इंपॉर्टेंट सिटी आपने सुनी है धार्मिक से रिलेटेड, ठीक है, द्वारका, कांचीपुरम, अमृतसर, ये सारी सिटीज़ जो हैं 12 सिटीज़ ये इसके अंदर इंक्लूड की गई हैं, ठीक है। तो क्या आपको समझ में आ गया हृदय स्कीम के बारे में? अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 100 पे। क्वेश्चन नंबर 100 क्या है? Pradhan Mantri Mudra Yojana is a scheme launch in 2010। देखो मुद्रा योजना कब आई है? हमारे मोदी जी के टाइम पे आई है, तो ये 2010 में तो नहीं आई है, कब आई है? 2015 में आई। तो जो हमारी फर्स्ट स्टेटमेंट हो जाती है वो रॉन्ग हो जाती है। और इसमें क्या किया जाता है? टेन थाउजेंड तक, टेन लाख तक का लोन दिया जाता है नॉन कॉर्पोरेट्स और नॉन फार्मर को, ये सेकंड, ये सही है, ठीक है। सेकंड है the under the aegis of Pradhan Mantri Mudra Yojana Mudra has been created 3 products, mainly शिशु, किशोर और तरुण। ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट, शिशु, किशोर और तरुण इसमें ऐड किए गए। ये जो क्वेश्चन है बिल्कुल अच्छे से हमने कहाँ करवाया है, आपको पता ही होगा, इकोनॉमी के सेक्शन में बहुत अच्छे से ये कंप्लीट हो चुका है मुद्रा स्कीम के बारे में टोटल, तो इसलिए अभी मैं इसके ज़्यादा डीप में नहीं जा रही हूँ। मुद्रा की जो अगर मैं फुल फॉर्म की बात करूँ तो मुद्रा की जो फुल फॉर्म है वो होती है micro units development refinance agency, ठीक है, रिफाइनेंस एजेंसी होती है मुद्रा, ठीक है। और याद रखना इसमें डायरेक्ट जो है इंडिविजुअल्स को या माइक्रो एंटरप्रेन्योर्स को डायरेक्टली लैंड नहीं किया जाता। इसमें जो मुद्रा स्कीम के अंडर जो, उम, पहले जो फंडिंग है वो N B F C, micro finance institution या जिसको भी लोन प्रोवाइड करने हैं उसको प्रोवाइड की जाती है, बाद में वो जो है वो इंडिविजुअल्स को प्रोवाइड करते हैं। तो जो इसका आंसर हो जाता है वो हो जाता है बी। तो जैसा कि आपने देखा आज हम अपने फिर से 100 क्वेश्चन, आज 100 क्वेश्चन जो हमारे, अ, SEPTEMBER मंथ के हैं वो कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। बहुत ही अच्छे से हमने इनको कंप्लीट किया है। अगर आप हमारी इस सीरीज से ऐसे जुड़े रहना चाहते हैं अगले मंथ, मेरे को लगता है कि शायद इस मंथ में मैं जून तक के, अगले जून से अभी जून जुलाई तक के 2021 तक के इस मंथ में कंप्लीट CURRENT AFFAIRS कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। इस मंथ में कंप्लीट हो जाएंगे हमारे CURRENT AFFAIRS की ये जो सीरीज़ है ये कंप्लीट हो जाएगी। तो इसी तरह से CURRENT AFFAIRS की सीरीज़ से बने रहने के लिए, अपने ज्ञान की वृद्धि के लिए हमसे जुड़े रहिए। अगर आपको लेक्चर पसंद आया हो तो लाइक कर देना और चैनल को Subscribe कर देना और बस हमारे साथ जुड़े रहिए। हम बहुत सारे आपके लिए अच्छे अच्छे लेक्चर्स, ऐसे क्वेश्चंस के ही लेक्चर्स हम लेंगे, क्योंकि आपका एक मिनट भी हम वेस्ट नहीं करना चाहते, क्योंकि अभी लास्ट टाइम चल रहा है। आप हमारा 10 मिनट भी लेक्चर देखो तो उसमें भी आपको कुछ सीखने को ही मिलना चाहिए, ठीक है। तो इसी थॉट के साथ, इसी नोट पे आज का हम लेक्चर ख़त्म करते हैं। तो हमारे साथ बने रहिए। Thank you very much, bye bye.